Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मेरा नाम है वरदान गर्ग और कंटिन्यू करते हैं अपनी स्टडी को of computer science. So guys, इस वीडियो में क्या देखने वाले हैं? <clears throat> तो इस वीडियो में हम एक और built in function उठा रहे हैं which is sorted. तो built in function की कहानी हमारी चल रही है। अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी तो आपको थोड़ा बहुत आइडिया नहीं होगा कि built in function क्या होता है, लिस्ट मेथड क्या होता है। अगर आपको नहीं है, एक्चुअली I am asking, अगर नहीं है तो भाई वो वीडियो देख के आइए, उससे आपको आइडिया पड़ जाएगा क्या होता है built in function, क्या होता है लिस्ट मेथड, क्या डिफरेंस है उनमें। और एक्चुअली हम कुछ built in functions कर भी चुके हैं, ठीक है। उसके बाद हम एक और built in function उठा रहे हैं which is sorted, जो एक्चुअली में आ किसके अंदर रहा है, तो यार है class 11th computer science NCERT के 9th chapter which is list के अंदर। बेसिक वगैरह इंट्रोड्यूस कर चुके हैं, कर, सही मैं कर चुका हूँ लिस्ट का। साथ में हम काफी सारे डिस्कशन कर चुके हैं लिस्ट के ऊपर, क्रिएट कैसे करते हैं, एक्सेस कैसे करते हैं एलिमेंट्स को, कंपेयर कैसे करते हैं, कॉपी कैसे करते हैं, और बहुत सी चीजें हम देख चुके हैं। उसके बाद अगर हम एक बहुत पावरफुल टूल पे which is built in functions, जो आप लिस्ट पे अप्लाई कर सकते हो, तो हम उस पर अब देख रहे हैं Sorted built in function, ठीक है। चलिए तो देखते हैं जरा Sorted built in function के बारे में कि what is that. तो पहले तो इंट्रोडक्शन लेते हैं, ठीक है। Now the function takes the name of the list as an argument and returns a new sorted list with sorted elements in it. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट भाई, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। क्या तो देखो क्या करता है Sorted. अब ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। What is that कि Sorted जो आपका फंक्शन है, ये Sorted फंक्शन क्या करता है, ये Sorted फंक्शन आपका एक लिस्ट लेता है। ये क्या लेगा, एक लिस्ट एंट्री कराएगा, है ना। लिस्ट की आपको यहाँ पे एंट्री करनी है। अब आपको जो मिलेगा, जो एक इससे आउटपुट मिलेगा, वो क्या मिलेगा, एक न्यू लिस्ट बनेगी। क्या मिलेगी, न्यू लिस्ट बनेगी, ठीक है। और ये न्यू लिस्ट क्या होगी, ये न्यू लिस्ट Sorted होगी। अब Sorted मतलब क्या होता है भाई, Sorted मतलब सिंपली होता है, सॉर्टिंग का क्या मतलब होता है, सॉर्टिंग का सिंपल सा मतलब होता है असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना। जैसे सपोज आपके एलिमेंट्स हैं, मैं कहता हूं सपोज 5 6 2 3 8, सपोज ये एलिमेंट्स हैं। अब इनको सॉर्ट करना है, ठीक है, इनको सॉर्ट करना है। क्या मतलब है कि इनको सॉर्ट करना है, तो सॉर्टिंग का मतलब इनको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना। तो अगर मैंने कहा कि 2 3 5 6 और 8 है ये, या फिर 8 6 5 3 2 है ये, तो ये दोनों क्या है, ये दोनों ही भाई Sorted ऑर्डर है या Sorted फॉर्म में है ये। तो इसी तरीके से हमें क्या करना है, हमें सपोज लिस्ट को सॉर्ट करना है, ठीक है। एक ये लिस्ट है, इस लिस्ट को सॉर्ट करना है। तो मुझे क्या करना है, इसके एलिमेंट्स को प्रॉपरली अरेंज करना है in the form of ascending या डिसेंडिंग ऑर्डर। तो मैनुअली मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं, मेरे पास एक built in function है Sorted, जिसको मैं यूज करके सॉर्ट कर सकता हूं किसी भी एक लिस्ट को, मतलब असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर सकता हूं। अब असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज तो कर सकता हूं, पर एक कहानी ये आती है, जैसे सपोज ये एक लिस्ट है, ठीक है, ये एक लिस्ट है जिसमें five six two three eight। तो क्या ऐसे होने वाला है कि इसी लिस्ट में आपका टू स्टार्टिंग में आ जाएगा, है ना, फिर थ्री आ जाएगा, फिर फाइव आ जाएगा, फिर सिक्स आ जाएगा, फिर एट आ जाएगा। मतलब क्या ये इसी लिस्ट के साथ होने वाला है? तो आंसर इज नो. ये ओरिजिनल लिस्ट में कुछ भी कहानी नहीं होती है, ठीक है, ओरिजिनल लिस्ट में कुछ कहानी नहीं होती है। होता क्या है, हमेशा आपकी एक नई लिस्ट क्रिएट हो जाती है जो सॉर्टेड ऑर्डर में होती है, और इसको रेफरेंस करने के लिए डेफिनेटली आपको एक नया नाम पास करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा, मैं यहाँ पास कर दूंगा न्यू लिस्ट। तो अब जो न्यू लिस्ट मैंने पास किया है, ये न्यू लिस्ट क्या कर रहा है, इस नई लिस्ट को रेफरेंस कर रहा है। मतलब ये जो सॉर्टिंग का काम है ना, ये सॉर्टिंग का काम, मतलब ये जो लिस्ट आपने पास करी थी इसको सॉर्ट किया गया और एक नई लिस्ट क्रिएट कर दी गई और उसको रेफरेंस कर रहा है न्यू लिस्ट। ऐसा नहीं है कि आपने जो पहले लिस्ट पास करी थी, पास करी गई थी उसी के एलिमेंट सॉर्ट हुए हैं, ऐसा कुछ नहीं है। मतलब ओरिजिनल लिस्ट अनडिस्टर्ब्ड रहती है, ठीक है। This is what, this is undisturbed, ठीक है, ये अनडिस्टर्ब्ड रहती है, मतलब ये चेंज नहीं होती है, ये नई लिस्ट हमेशा क्रिएट होती है। ये पॉइंट ध्यान रखिएगा, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। वही यहां पर भी लिखा हुआ है क्या, the function takes the name of a list as an argument and returns a new sorted list with sorted elements in it. Sorted elements मतलब असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना एलिमेंट्स को, ठीक है। Now a list could be sorted with elements like integers, floating point numbers, boolean values, strings, list and tuple, ठीक है। मतलब लिस्ट को सॉर्ट कैसे किया सकता है, मतलब लिस्ट के अंदर क्या हो जिसके तरीके जिसकी वजह से आप उसे सॉर्ट कर सको। अब लिस्ट के अंदर तो कुछ भी हो सकता है ना, लिस्ट तो कोई भी वैल्यू होल्ड कर सकती है, है ना, यही उसकी प्रॉपर्टी है। तो क्या क्या हो सकता है जिसकी वजह से आप उसे सॉर्ट कर सकते हो, मतलब ऐसा क्या क्या हो कि आप उसे सॉर्ट कर पाओ। तो यार उसमें आप इंटीजर्स डाल सकते हो, फ्लोटिंग पॉइंट नंबर डाल सकते हो, आप बूलियन वैल्यूज डाल सकते हो, आप स्ट्रिंग्स डाल सकते हो, आप लिस्ट डाल सकते हो, आप टपल डाल सकते हो, ये सब अलाउड है। तो ये सब चीजें आप क्या कर सकते हो, इसके अंदर डाल सकते हो और इसको आप सॉर्ट कर सकते हो। अगर ये सब एलिमेंट्स हैं उसके अंदर तो डेफिनेटली आराम से सॉर्टिंग हो जाएगी, ठीक है। अगर आपका कुछ और है तो जैसे कि अगर आपका कॉम्प्लेक्स या नन टाइप वैल्यूज है तो आपको टाइप एरर रेज हो जाएगा। So type error would be returned if objects like complex or none type is present inside a list. तो अगर एक लिस्ट के अंदर मतलब लिस्ट के अंदर अगर नन टाइप या कॉम्प्लेक्स नंबर्स है तो आपको क्या देखने को मिलता है, टाइप एरर देखने को मिलता है। बट उसी की जगह अगर आपने boolean value, strings, list, tuple, floating point numbers या इंटीजर्स पास किए हैं तो ऐसा कुछ भी एरर नहीं आता, वो परफेक्टली सॉर्ट हो जाते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा आपके सेट और डिक्शनरी का क्या, तो उसके लिए भी लिखा हुआ है, ठीक है। तो वो हम आगे देखेंगे, पहले स्ट्रिंग्स का केस करते हैं, ठीक है। Now strings, sorry, if strings, lists और tuples are present in the list then the list would be sorted in lexicographic order. अब ये क्या है लेक्सिकोग्राफिक ऑर्डर, सिंपल सी कहानी है, देखिए। जैसे सपोज मैंने कहा कि एक लिस्ट के अंदर आपके क्या है, लिस्ट के अंदर स्ट्रिंग्स है, लिस्ट के अंदर लिस्ट है, लिस्ट के अंदर टपल है, तो क्या होगा। जैसे सपोज लिस्ट के अंदर आपके एलिमेंट है, सपोज ए, फिर बी बी, फिर बी सी, ठीक है, फिर ए डी, ठीक है, फिर ए बी सी, इस तरीके से कुछ भी एलिमेंट्स है। अब इनको सॉर्ट करना है, तो अब ये स्ट्रिंग्स को कैसे सॉर्ट किया जाएगा, तो यार इनको सॉर्ट किया जाएगा लेक्सिकोग्राफिक ऑर्डर में। अब लेक्सिकोग्राफिक ऑर्डर मतलब क्या हुआ, तो लेक्सिकोग्राफिक ऑर्डर मतलब डिक्शनरी ऑर्डर में, जिस तरीके से डिक्शनरी में एलिमेंट्स अरेंज होते हैं ना उस तरीके से। तो डिक्शनरी में कैसे अरेंज होते हैं, तो डिक्शनरी में यार लेंथ वाइज कभी भी अरेंज नहीं होते एलिमेंट्स, क्या होते हैं आपके अल्फाबेट्स अरेंज, सॉरी अल्फाबेट्स के हिसाब से अरेंज होते हैं, मतलब इंडिविजुअल हर कैरेक्टर को देखा जाता है। वही यहां पर भी सीन है कि आपको करना है क्या, इनको अरेंज करना है। तो आप ऐसा अरेंज नहीं करोगे, आप क्या करोगे, आप सबसे पहले इसको अरेंज कर लोगे जैसे कि है, जैसे सपोज ए है, फिर बी बी है, फिर बी सी है, फिर ए डी है, फिर ए बी सी है। अब आपको इनको देखना है कि क्या सबसे पहले क्या सेकंड नंबर पे, थर्ड, फोर्थ, तो हम यहाँ नंबरिंग करते चले आएंगे, ठीक है। अब इसको कंपेयर कैसे करना है यार, आपको सारा नहीं देखना है, आपको एक बार में एक रो देखनी है। तो जैसे मैं ये वाली रो देखूंगा, इस रो में मुझे दिख रहा है कि सबसे पहले क्या आएगा, सबसे बाद में क्या आएगा, पहले ये सेलेक्ट करना है। तो मुझे दिख रहा है ए बी बी ए ए, इसमें सबसे पहले क्या आता है, आप इसमें भी देखो नंबरिंग कैसे होती है, जैसे कि हमारा एस का ही वैल्यू होती है। तो जैसे कि सपोज इसमें क्या होगा, इसमें सबसे पहले कैपिटल ए आएगा, फिर सबसे फिर बी, फिर सी, फिर डी, फिर ई, इस तरीके से सो ऑन चलते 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 फिर ए, फिर बी, पहले यहाँ पे जेड भी आ जाएगा लास्ट, फिर ए बी सी डी और फिर लास्ट में चलते चलते स्मॉल जेड आ जाएगा। इस तरीके से अरेंजमेंट होता है, नंबरिंग होती है। इसकी सबसे पहले प्रायोरिटी, फिर बी, फिर सी, फिर डी, फिर ई, फिर एफ, फिर इस तरीके से, ठीक है। तो जैसे स्काई में होता है वैसे ही रहता है यहाँ पर भी। तो हम क्या कहेंगे कि सबसे पहले प्रायोरिटी किसकी है, सबसे पहले स्मॉल ए की प्रायोरिटी है। तो मैंने सबसे पहले क्या दे दिया, स्मॉल ए उठाया। तो सबसे पहले स्मॉल ए में क्या क्या है, देखो स्मॉल ए तो एक नहीं है यार, स्मॉल ए तो तीन तीन दिख रहे हैं, एक ये रहा, एक ये रहा और एक ये रहा। तो एटलीस्ट मुझे ये समझ में आ गया कि यार ये जो बीच वाले दोनों है ना, ये तो नहीं हो सकते स्टार्टिंग में, पर हाँ ये हो सकता है, ये हो सकता है और ये हो सकता है। तो ये हमने पार्ट सेलेक्ट कर लिया, लेंथ पे नहीं किया, फर्स्ट एलिमेंट पे किया। अब फर्स्ट एलिमेंट देखने के बाद इनका मैं क्या करूंगा, सेकंड एलिमेंट चेक करूंगा। अब इसका तो सेकंड एलिमेंट एग्जिस्ट ही नहीं करता, ठीक है, इसका सेकंड एलिमेंट ये रहा और इसका सेकंड एलिमेंट ये रहा, ठीक है। तो अब इसके सेकंड एलिमेंट के बेसिस पे मैंने जज किया तो मुझे दिखा कि यहां पर तो कुछ है ही नहीं, कुछ ना होना मतलब फर्स्ट पोजीशन, ठीक है। तो अगर मैं इन तीनों में पूछूं कि सबसे पहले कौन सा होगा, तो इन तीनों में सबसे पहले आ जाएगा आपका ये वाला, ठीक है। तो इसके पहले सबसे पहली पोजीशन ही वन हो गई, ठीक है। तो अब ये तो आपका लिस्ट से चला गया, मतलब ये तो हमारे कलेक्शन में से चला गया, फर्स्ट पोजीशन पे आ गया। अब इन दोनों में से देख लो कि इन दोनों में से क्या होगा, रिमेनिंग में से बी और डी में से सबसे पहले क्या आएगा, सबसे पहले बी आएगा, तो क्या हो जाएगा, ये सेकंड पोजीशन आ गया। फिर बी के बाद क्या आएगा, फिर डी आएगा, तो ये आपका थर्ड हो गया। मतलब हमने ए वाले सारे सॉर्ट कर दिए, तो अब ए वाले सारे हटा दीजिए, ए वाले हमारी पूरी सॉर्टिंग हो गई है। अब हम चलेंगे बी पे। अब बी वाली कहानी ये दो है, है ना। अब फर्स्ट बी तो सेम ही है, अब इसके अलावा सी होता तो सी अलग हो जाता, बी पहले सॉर्ट करता फिर सी होता।
ठीक है, जैसे सपोज यहाँ पे अगर मैं कहूँ सी डी बी है तो सी डी को बाद में सॉर्ट करेंगे, पहले बी वाले सॉर्ट कर लेंगे अपन, है ना, बी को पहले अरेंज कर लेंगे। तो बी में सबसे पहले क्या आ जाएगा, अब देखो बी में फिर सेकंड एलिमेंट पे चलेंगे तो बी सी में से सबसे पहले क्या, बी पहले, तो अब ये क्या हो जाएगा, थर्ड के बाद फोर्थ ये हो जाएगा और ये फिफ्थ हो जाएगा, और इसके बाद लास्ट में सी आ जाएगा विच इज सिक्स्थ। तो इस तरीके से आपका लेक्सिकोग्राफिक ऑर्डर में अरेंज होता है आपका क्या, आपकी स्ट्रिंग्स। और इवन स्ट्रिंग्स ही नहीं, आपके नंबर्स भी इसी तरीके से अरेंज होते हैं। तो ये जैसे आपको डिक्शनरी ऑर्डर समझ में आया, राइट, इसी तरीके से आपके क्या होता है, नंबर्स भी अरेंज होते हैं। जैसे सपोज मैंने कहा कि आपका वन टू थ्री है इसके अंदर, ठीक है, फिर वन टू है, फिर वन फोर सिक्स है, फिर टू एट है, फिर सॉरी टू एट है सपोज, फिर टू सिक्स है, टू सिक्स थ्री है सपोज, ठीक है, फिर थ्री वन है, इस तरीके से है। तो इनको डायरेक्टली सॉर्ट नहीं करना है आपको, करना क्या है, पहले अरेंज करना है। तो क्या करूंगा मैं, अरेंज करूंगा, एक लिस्ट बन जाएगी वन टू थ्री, फिर नेक्स्ट बन जाएगी वन टू, ठीक है, फिर नेक्स्ट बन जाएगी वन फोर सिक्स, ठीक है, फिर बन जाएगी टू एट, और फिर बन जाएगी टू सिक्स थ्री, और फिर बन जाएगी थ्री, ठीक है, ये बन गई। अब इसमें क्या करना है, सबसे पहले पहले एलिमेंट को चेक करना है। तो पहले एलिमेंट में दिख रहा है वन टू और थ्री, तो वन वाले आ जाएंगे, तो सबसे पहले इन दोनों को सॉर्ट, मतलब इन तीनों को सॉर्ट करेंगे, है ना। अब वन वन के हिसाब से तो सॉर्ट कर नहीं सकते, सेकंड एलिमेंट पे चलेंगे क्योंकि सेम हो गया, तो टू टू चेक करेंगे। अब टू टू भी दो में दिख रहा है, तो ये वाला हट गया लिस्ट में से, है ना, तो ये टू टू में ये है। इसके बाद नेक्स्ट चेक करेंगे, ये एम्प्टी है, ये थ्री है, तो ये फर्स्ट आ गया, एम्प्टी वाला पहला आता है, फिर ये आता है, तो सेकंड ये आ गया। इसके बाद फिर नेक्स्ट बचा हुआ वन आ गया, तो ये आपका थ्री आ गया। तो first position, second position, third position आ गई, है ना। इसके बाद आपका टू के एलिमेंट्स दो में दो है, ठीक है, तो दो है तो उसके बाद तो चेक नहीं कर सकते, सेकंड वाले पार्ट को चेक करते हैं, सिक्स और एट में छोटा क्या, ये वाला, तो सिक्स छोटा, तो आपकी थर्ड के बाद एलिमेंट्स क्या आ जाएगी, मतलब नेक्स्ट क्या हो जाएगा सीक्वेंस में फोर, और फिर ये आ जाएगा फाइव, और टू के बाद फिर लास्ट आ जाएगा थ्री, फिर ये आ जाएगा सिक्स। तो ये हो गया one two three four five six. इस तरीके से आपकी सीक्वेंस हो जाएगी लेक्सिकोग्राफिक ऑर्डर, ठीक है, मतलब डिक्शनरी ऑर्डर में अरेंज होती हैं चीजें भाई, सॉरी। तो आई होप ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है, विच इज लेक्सिकोग्राफिक ऑर्डर, ठीक है। सो इफ स्ट्रिंग्स, लिस्ट और tuples are present in the list, then list would be sorted in lexicographic order. अभी दिखाऊंगा ये चीज मैं प्रैक्टिकली, चिंता मत करो, ठीक है। चलो ये हो गया आपका कि अगर आपका स्ट्रिंग्स या फिर लिस्ट या टपल्स है। व्हाट इफ सेट या डिक्शनरी है? So if sets are present inside the list then there would be no error but also list wouldn't be sorted. तो अगर लिस्ट के अंदर सेट प्रेजेंट है तो कोई एरर नहीं आएगा, है ना, कोई किसी भी टाइप का एरर नहीं आएगा, बट लिस्ट सॉर्ट भी नहीं होगी। अब क्यों नहीं होगी वो हम सेट्स और डिक्शनरी जब पढ़ेंगे तब समझेंगे। ऑन द अदर हैंड जब हम डिक्शनरी की बात करते हैं, dictionaries are present inside the list then type error would be returned. अच्छा, इसमें भी दो वैरायटी पॉसिबल है डिक्शनरी में भी, कि आप ऐसा भी कर सकते हो कि एक लिस्ट के अंदर है ना। एक लिस्ट के अंदर मल्टीपल डिक्शनरी पास कर दो इस तरीके से, ये मल्टीपल डिक्शनरीज हो गई, है ना। तो इस सिचुएशन में तो एरर आ जाता है, है ना। इस सिचुएशन में क्या आता है, जब आप मल्टीपल डिक्शनरीज पास करते हो तो इस सिचुएशन में आ जाता है error. On the other hand आप एक काम और क्या कर सकते हो, आप एक ही लिस्ट के अंदर एक ही डिक्शनरी पास, मतलब एक लिस्ट के अंदर एक ही डिक्शनरी पास करो, पर इंडिविजुअल इसमें एलिमेंट्स पास कर दो, है ना। तो इस सिचुएशन में एरर तो नहीं आएगा, बट सॉर्टिंग इधर भी नहीं होगी, ठीक है। तो ये भी सिचुएशन आपको मैं दिखाऊंगा कि डिक्शनरी में भी दो सिचुएशन एग्जिस्ट करती है, तो दोनों में क्या होता है वो दिखाऊंगा, ठीक है। तो I hope ये चीज आपको समझ में आई होगी कि डिक्शनरी में क्या है और सेट्स में क्या है। तो आपको यहां तक ये चीज समझ में आ गई कि क्या है कहानी आपकी पूरी, है ना, कि कब क्या होने वाला है। तो सॉर्टिंग करने के लिए, मतलब अगर असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है तो आप Sorted यूज करते हो फंक्शन। इसका सिंटेक्स क्या है वो भी देख लेते हैं यार। तो इसका सिंटेक्स भी थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, वो समझने की कोशिश करते हैं। चलिए, तो यार सिंटेक्स क्या है बिल्ट इन मेथड Sorted का, तो सिंपल से आपको नाम लिखना है, है ना। आपको क्या करना है, आपको नाम लिखना है जो भी फंक्शन है Sorted. अब ये तीन आर्ग्यूमेंट्स लेता है, क्या करता है ये, ये तीन आर्ग्यूमेंट्स लेता है जिसमें से एक कंपलसरी है, दो ऑप्शनल है, ठीक है। क्या क्या, एक तो इटरेबल सीक्वेंस, तो जिस को भी आपको Sorted ऑर्डर में अरेंज करना है वो सीक्वेंस यहाँ पे आ सकता है, मतलब लिस्ट, टपल, डिक्शनरी, सीक्वेंस कर लो, कलेक्शन कर लो, वो भी सेम ही चीज है, ठीक है। कलेक्शन में तो दिक्कत आ रही है तो सीक्वेंस ही कह रहे हैं अपने, इसलिए इटरेबल सीक्वेंस, कलेक्शन में तो दिक्कत है ना, सीक्वेंस कह रहे हैं इसलिए। फिर नेक्स्ट ये लेता है की, जिसकी डिफॉल्ट वैल्यू नन होती है। नेक्स्ट क्या है, की जिसकी डिफॉल्ट वैल्यू नन होती है। और इसके बाद तीसरा है आपका रिवर्स, जिसकी डिफॉल्ट वैल्यू होती है फॉल्स। तो तीन आर्ग्यूमेंट्स लेता है। पहला तो क्लियर इटरेबल सीक्वेंस जिसको सॉर्ट करना है, तो पहला iterable sequence is the list to be sorted. Iterable list क्या है, वो लिस्ट है जिसको सॉर्ट करना है आपको, ठीक है। On the other hand reverse क्या है जिसको फॉल्स पास कर रहे हो, ये एक ऑप्शनल है and takes a boolean value, ये एक बूलियन वैल्यू लेता है ट्रू या फॉल्स। अब रिवर्स मतलब उल्टा, रिवर्स मतलब उल्टा प्रिंट करना है आपको। तो जैसे कि बाय डिफॉल्ट Sorted फंक्शन जब आप यूज करते हो तो आपकी जो लिस्ट है वो असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज होती है। मतलब अगर मैंने लिखा हुआ है 2831 सपोज, है ना, अगर मैंने इसमें Sorted फंक्शन लगाया तो क्या होगी, असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज हो जाएगी बाय डिफॉल्ट। मतलब सपोज अगर ये एल है और मैंने लगाया Sorted, Sorted एल, एल को सॉर्ट कर दो भाई, ठीक है, तो क्या होगी, लिस्ट सॉर्ट हो जाएगी और आपका क्या आ जाएगा 1 2 3 और 8 आ जाएगा। मतलब बाय डिफॉल्ट क्या होता है आपका, असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट होती है एलिमेंट्स। बट व्हाट इफ अगर आप चाहते हो कि इसको उल्टा सॉर्ट करना है आपको, तो क्या करोगे, तो यार आप इस रिवर्स को कर दोगे ट्रू, बाय डिफॉल्ट फॉल्स है, अगर आपने इस रिवर्स को कर दिया ट्रू तो आपकी लिस्ट उल्टी प्रिंट हो जाएगी डिसेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है। देखिए If reverse argument is missing और सेट टू फॉल्स, या तो वो है ही नहीं, मिस कर रखा है, या आपने फॉल्स सेट कर रखा है, then the list elements are sorted in ascending order, जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पे असेंडिंग ऑर्डर में। If reverse argument is set to true, अगर आपने इसको ट्रू कर दिया, then the list elements are sorted in reverse order which is descending. मतलब क्या हो जाएगा, 8 3 2 1 इस ऑर्डर में सॉर्ट हो जाएगा अगर आपने इस रिवर्स को कर दिया ट्रू। जो भी मैं प्रैक्टिकली आपको दिखाऊंगा, चिंता आपको करनी नहीं। समझ में आया? तो ये रिवर्स वाला समझ में आया कि रिवर्स वाला आर्ग्यूमेंट क्या करता है। अब एक तीसरा लो, बहुत इंपॉर्टेंट आर्ग्यूमेंट, बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत इंपॉर्टेंट आर्ग्यूमेंट और थोड़ा सा ट्रिकी भी है। क्या देखो, which is key, optional argument है। क्या करता है refer, it refers to the single argument function to customize the sort order. The function is applied to each item on the iterable. By default this argument is set to none. ठीक है, अब समझ में मुझे पता है कुछ नहीं आया होगा, अभी जब समझाऊंगा ना तब जब पढ़ोगे तब समझ में आ जाएगा। तो जरा एक बार समझा देता हूं आपको कि ये है क्या। तो यार देखो, सिंपल सी अभी हमने बात करी कि अगर मेरे पास एक लिस्ट है जिसमें स्ट्रिंग्स है, सपोज ये ए ए है, ठीक है, फिर ये ए बी सी है, ठीक है, फिर ये ए ट्रिपल ए, ये फोर एज है सपोज, और ये सपोज ए बी है सपोज, ठीक है। अगर मैंने इसको सॉर्ट किया, सीधे सीधे सॉर्ट किया, तो मुझे पहले क्या मिल जाएगा, पहले मुझे मिल जाएगा ट्रिपल ए, है ना, फिर मुझे मिल जाएगा डबल ए, मतलब मैं लिख देता हूं चलो ए ए ए ए ए बी सी और ए बी। तो पहले एलिमेंट को चेक करेंगे तो सेम है, तो इससे तो समझ में नहीं आएगा हमें कुछ भी, ठीक है। सेकंड को देखेंगे तो सेकंड में मुझे दिख रहा है कि ए ए यहां पर है, बी बी बाद में, तो ए वाला पहले आ जाएगा, है ना। फिर इसके बाद मुझे दिख रहा है ये कहानी, ठीक है, जिसमें यहां पे कुछ नहीं लिखा हुआ है ना। अच्छा, इसमें भी क्या क्या है, मैं ये दोनों उठाना है बस, ठीक है। यहाँ पे कुछ नहीं है तो ये फर्स्ट आ गया, ठीक है, फिर ये सेकंड आ गया आपका, ठीक है, ये सेकंड आ गया, इसका ए खत्म हो गया, बी बचा अब, है ना। बी में आपके पास दो ऑप्शन है, ये वाले, है ना, ये दो ऑप्शन है, यहाँ पे सी है, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, तो ये आपका आ जाएगा थ्री और ये आ जाएगा आपका फोर, ठीक है। ये ऑर्डर है, मतलब हमने लेक्सिकोग्राफिक ऑर्डर में इसको अरेंज किया है। व्हाट इफ अगर आप ये चाहो कि आप यही अरेंजमेंट लेंथ के हिसाब से कर सको, मतलब यहाँ टू है, यहाँ थ्री है, सपोज यहाँ मैं वन कर देता किसी तरीके से सपोज, तो आपको अगर इसको लेंथ के हिसाब से अरेंज करना है, फिर क्या कर सकते हो, क्या ऐसा काम कर सकते हो आप लेंथ के हिसाब से अरेंज? यस भाई, ये कर सकते हो। किसकी मदद से? की की मदद से। मतलब आप इसमें एक ऑप्शनल आर्ग्यूमेंट की पास कर सकते हो, जो क्या लेता है, जो एक सिंगल वैल्यू रिटर्न करने वाला फंक्शन लेता है, जिसके बेसिस में आपको ये सॉर्टिंग ऑर्डर चेंज करना है। अब पढ़ना ध्यान से, Key optional argument, it refers to the single argument function. ये क्या है, एक सिंगल आर्गुमेंट फंक्शन है, मतलब एक फंक्शन जो सिंगल आर्गुमेंट लेता हो to customize the sort order, जिसमें आप कस्टमाइज करना चाहते हो सॉर्ट ऑर्डर को, मतलब जिस तरीके से सॉर्टिंग हो रही है उस चीज को आप चेंज करना चाहते हो। अगर the function is applied to each item on the iterable, her item पे अप्लाई होगा वो इटरेबल, सॉरी वो एक पर्टिकुलर फंक्शन, ठीक है। By default this argument is set to none, by default none होता है, बट नन होता है तो जो भी आपका अलग अलग स्ट्रिंग्स के अलग है, नंबर्स के अलग है, तो वो, वो उस तरीके से परफॉर्म होगा। बट अगर आप चाहो उसको अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। जैसे मैं चाहता हूं कि इसको लेंथ के हिसाब से सॉर्ट करना, तो मैं इस की को बना सकता हूं लेन। अब ये लेन क्या लेता है, अब मुझे इसमें एक्चुअली में क्योंकि सिंगल आर्ग्यूमेंट लेता है तो मुझे ऐसा कुछ भी पास करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। मुझे सिर्फ फंक्शन का नाम लिखना है लेन। ये बाय डिफॉल्ट, ये लेन जो है ये बाय डिफॉल्ट क्या करेगा, आपके हर सीक्वेंस के आइटम को, हर आइटम को ले लेगा इसमें और उससे रिटर्न करने वाले जो आंसर आने वाला है उसके बेसिस पे सॉर्ट करा जाएगा। तो अब अगर आप लेन इसमें पास करोगे तो लेंथ हो गई टू, इसकी लेंथ हो गई थ्री, इसकी लेंथ हो गई फोर, इसकी लेंथ हो गई टू। तो अब जो आपका ऑर्डर, मतलब जो आंसर आएगा वो इस सीक्वेंस में आएगा, इस नंबर को सॉर्ट किया जाएगा। तो सबसे पहले टू दिख रहा है, टू में भी दो है तो दो में कैसे अरेंज करेंगे, तो जिस ऑर्डर में सीक्वेंस में आ रहा है उसी में हो जाएगा। तो सबसे पहले ए ए आ जाएगा, सबसे पहले ए ए आ जाएगा, फिर आपका ए बी आ जाएगा दो वाली, फिर तीन वाले में ए बी सी आ जाएगा, ए बी सी आ जाएगा, और फिर आपका आ जाएगा चौथा which is triple A, sorry four times A. समझ में आया? मतलब कि एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्ग्यूमेंट है जो करता क्या है, आपका जो जिस तरीके से सॉर्ट कर रहे हो उस पैटर्न को चेंज करने का काम करता है। लेता क्या है ये, ये लेता है एक फंक्शन जो सिंगल आर्ग्यूमेंट पे काम करता हो, और इस आर्ग्यूमेंट ये जो ये एक्चुअली फंक्शन क्या करता है, ये फंक्शन ये हर एलिमेंट में लगा देता है, हर एलिमेंट हम इस फंक्शन को दे देते हैं, और जो भी इससे आंसर आता है मेरे पास, जो भी रिटर्न करके वैल्यू आती है उस वैल्यू के बेसिस पे मैं सॉर्ट कर देता हूं। समझ में आया? तो इस तरीके से काम होता है। ऑल्दो अगर आपको समझ में नहीं आया तो चिंता मत करिए भाई, अभी हम प्रैक्टिकल देखेंगे। ये तो अभी थियोरेटिकल डिस्कशन चल रहा है हमारा, प्रैक्टिकल ये भी जब ये चीजें दिखाऊंगा ना कि किस तरीके से आप ये परफॉर्म कर सकते हो तो सब समझ में आ जाएगा, तो चिंता आपको करनी नहीं है। तो ये तो अभी बस थियोरेटिकल डिस्कशन था, प्रैक्टिकल अभी चीजें बची हुई हैं, राइट। ऑल्दो एक्चुअली मेरे ख्याल से हमारा बहुत सारा थियोरेटिकल डिस्कशन हो चुका है, तो चलिए फटाफट मेरे साथ मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पे मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूं कि ये सब चीजें आप कैसे कर सकते हो, ठीक है। तो चलो मेरे साथ मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पे प्रैक्टिकल दिखाता हूँ सिनेरियो पूरा। ओके गाइस, सो अब अगर हम अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे और देखने वाले हैं Sorted built in function के बारे में, ठीक है। तो फटाफट शुरू करते हैं। तो यहाँ मैं एक काम करता हूँ, एक नया फोल्डर बनाता हूँ और उसको नाम दे दूंगा Sorted, सॉरी Sorted फंक्शन, ठीक है, Sorted फंक्शन है ये, और इस Sorted फंक्शन के अंदर मैं ओपन कर लूंगा वी एस कोड को, राइट क्लिक करके ओपन विद कोड करके वी एस कोड मैंने इसके अंदर ओपन कर लिया, ठीक है। तो वी एस कोड मेरा इसके अंदर ओपन हो गया, गेट स्टार्ट मैंने डिलीट कर दिया अभी फिलहाल, कट कर दिया, वी डोंट नीड दिस। और यहाँ पे एक मैं नया फोल्डर बना लूंगा जिसका मैं नाम दे दूंगा Python underscore file dot P Y, ठीक है। तो पाइथन फाइल आ गई है और इसको बंद कर दिया मैंने, ठीक है। तो ये हमारी पाइथन फाइल हो गई। अब इसके अंदर हम देखने वाले हैं Sorted फंक्शन को। तो अब सॉर्ट किसको करना है हमें, सॉर्ट करना है हमें लिस्ट को। तो लिस्ट के ऊपर हमें Sorted फंक्शन लगाना है, तो सबसे पहले तो एक लिस्ट क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। तो मैं एक एल एस टी नाम से लिस्ट क्रिएट कर लूंगा, ठीक है, इज इक्वल्स टू, और इसमें मैं डाल दूंगा फिलहाल कुछ random numbers which is two eight one four six three seven, है ना, इस तरीके से। नाउ अब ये क्या है, ये शफल्ड है, है ना, two eight one four six three seven, ये शफल्ड नंबर्स है, ठीक है। व्हाट इफ अगर मुझे इसको अरेंज करना है किसी ऑर्डर में, तो उसका मैं बिल्कुल मैं इसको अरेंज कर सकता हूँ, ठीक है। अभी फिलहाल जैसे सपोज मैं अगर ये करूंगा, रन करूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, है ना, परफेक्टली आपका रन हो जाएगा। मैं इवन चाहूँ तो इसको प्रिंट भी कर सकता हूँ, ठीक है। प्रिंट कर लेते हैं इस लिस्ट को, प्रिंट एल एस टी, है ना, तो लिस्ट प्रिंट करेंगे तो ये परफेक्टली प्रिंट हो जाएगा, राइट। अब मैं इसको एक और चीज करने वाला हूं कि अब मैं इसमें करने क्या वाला हूं, अब मैं इसमें Sorted यूज करने वाला हूं, ठीक है। तो मैं क्या करने वाला हूं, मैं करने वाला हूं Sorted फंक्शन का यूज, क्योंकि बिल्ट इन है तो मुझे कुछ भी इंपोर्ट वगैरह करने की जरूरत नहीं है, सीधे सीधे Sorted लिखूंगा और इस Sorted को मैं पास कर दूंगा लिस्ट जो मुझे सॉर्ट करनी है। तो मैं क्या पास कर दूंगा, इसको एल एस टी लिस्ट पास कर दूंगा। अब मैंने इसको लिस्ट पास कर दी, तो अब ये लिस्ट को क्या कर देगा, सॉर्ट कर देगा। सॉर्ट तो कर देगा बट मुझे इसको प्रिंट भी करने की जरूरत है, तो इसको प्रिंट करते हैं, राइट, ठीक है। तो इसको मैं प्रिंट करूंगा और लेट्स सी क्या होगा। तो देखिए अब क्या हो गया, देखो अब ये लिस्ट आपकी Sorted ऑर्डर में आ गई। अब मुझे एक्चुअली आपको कुछ बताना है, ठीक है। मतलब पहले तो ये Sorted देख लो कि Sorted ऑर्डर में कैसे आ गई, कि ये शफल्ड थी टू एट वन फोर, बल्कि मैं यहाँ मेंशन भी कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ ओरिजिनल लिस्ट है ये, ठीक है, ये ओरिजिनल लिस्ट है, राइट, और ये Sorted लिस्ट है, राइट, ये Sorted लिस्ट है। और actually I think I should do this, right, this will look much more pretty, isn't it? So आपकी ओरिजिनल लिस्ट क्या थी, ये थी two eight one four six three seven, और अब आपकी Sorted लिस्ट कैसी है, आपकी Sorted लिस्ट है, तो इसमें से जो भी सबसे छोटा नंबर है वो सबसे पहले आ गया। मतलब हम इसको क्या कर रहे हैं, असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर दे रहे हैं, असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट कर दे रहे हैं। डिसेंडिंग में करना उसका भी ऑप्शन है, वो भी दिखाता हूँ आपको मैं। बाकी अभी फिलहाल असेंडिंग ऑर्डर में बाय डिफॉल्ट आ गया है। तो वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, फिर सिक्स, फिर सेवन, फिर एट, इस तरीके से आपका one two three four six seven eight आपका Sorted ऑर्डर में लिख के आ गया, ठीक है। अब ये Sorted ऑर्डर में आ गया। अब इसके साथ एक चीज और देखिएगा, है ना, इसके साथ एक चीज और देखिएगा कि अब आप कहोगे कि सर आपने तो सॉर्ट कर दिया लिस्ट को, लिस्ट सॉर्ट हो गई, तो अगर अब मैं दोबारा लिस्ट को प्रिंट करूंगा तो क्या आपकी Sorted लिस्ट आएगी कि ओरिजिनल लिस्ट आएगी, तो वो देखते हैं। तो मैं क्या करता हूं, मैं प्रिंट करता हूं, ठीक है, मैं प्रिंट करता हूं और मैं चेक, चेक कर रहा हूं, मैं चेक कर रहा हूं, ठीक है। तो मैं यहां लिख देता हूं चेकिंग, ठीक है, तो दिस इज चेकिंग, राइट. ये चेक कर रहे हैं अपन कि किस टाइप की लिस्ट आने वाली है। तो अब हम फिलहाल लिस्ट को प्रिंट करने वाले हैं। मतलब मैंने क्या किया, मैंने लिस्ट बनाई, लिस्ट ओरिजिनल प्रिंट करी, सॉर्ट कर दी और फिर दोबारा प्रिंट कर रहा हूँ। तो अब हम ये देखना चाह रहे हैं क्या आपकी Sorted लिस्ट आने वाली है कि ओरिजिनल लिस्ट, मतलब जो पहले थी वही आने वाली है या फिर Sorted लिस्ट आने वाली है। तो that is what we are checking, ठीक है। तो उसको देखिएगा भाई, तो जब इसको रन करेंगे तो आपकी ओरिजिनल लिस्ट ये है, Sorted लिस्ट ये है। अब आपने इसके बाद जब दोबारा इसको रन किया, जो चेक आप कर रहे हो उसमें देखो क्या आया, two eight one four six three seven, two eight one four six three seven, मतलब ओरिजिनल वाली लिस्ट आई है आपके वापस से यहाँ पे। जो पहले ओरिजिनल लिस्ट थी वही आपको दोबारा से यहाँ पे रिफ्लेक्ट हुई है, वापस से वही लिस्ट आपको देखने को मिली है। क्या आपको Sorted लिस्ट देखने को मिली दोबारा? नहीं, Sorted लिस्ट देखने को नहीं मिली। बट आप ये कहिए कि यार आपने तो सॉर्ट कर दी थी लिस्ट, हमने तो हमने तो लिस्ट सॉर्ट कर दी थी ना भाई, फिर भी हमें क्या हुआ, ओरिजिनल लिस्ट देखने को मिली। तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि जो Sorted फंक्शन है ये क्या करता है, ये Sorted फंक्शन एक नया आपका लिस्ट बना देता है, नई लिस्ट क्रिएट कर देता है। ये आपकी ओरिजिनल लिस्ट को सॉर्ट नहीं करता। मतलब ये जब आपने Sorted फंक्शन को यूज किया तो Sorted फंक्शन ने आपकी जो ओरिजिनल लिस्ट है उसमें छेड़खानी नहीं करी, उसको बिल्कुल भी चेंज नहीं किया है, वो ओरिजिनल जैसी थी वैसे ही है। तो जब आप Sorted लिस्ट को यूज करते हो तो आपका क्या होता है, एक नया ऑब्जेक्ट क्रिएट हो जाता है। तो आप जब भी इसको दोबारा प्रिंट करने की कोशिश करोगे लिस्ट को तो वही ओरिजिनल वाली लिस्ट आ जाएगी, क्योंकि आप इसको तो मतलब ये तो एक नया ऑब्जेक्ट बन गया ना। और फिलहाल अब जब हम इसको प्रिंट कर रहे हैं तो इसको रेफरेंस करने वाला कोई है ही नहीं। आप चाहो तो इसको रेफरेंस करा सकते हो, फिर आप इंडिविजुअली दोनों चीज़ों को देख सकते हो, तो वो भी आपको दिखाता हूँ। तो फिलहाल जरा मैं इसको कमेंट आउट करता हूँ, ये चीज़ आपको दिखाता हूँ। तो अभी ओरिजिनल लिस्ट तो है ही ऐसी। अब मैं अगर Sorted लिस्ट का एक नया सिचुएशन बना दूँ, मतलब S O underscore L S T बना दूँ suppose, this is sorted list, ठीक है, यानी कि एस ओ टी कर देता हूँ सॉर्ट, ठीक है, ये Sorted लिस्ट है, ठीक है, Sorted है बट ये सॉर्ट लिख दिया मैंने, ठीक है, तो Sorted लिस्ट है ये। अब मैं इसमें कर क्या रहा हूं, मैं Sorted फंक्शन का यूज कर रहा हूं, ठीक है, Sorted फंक्शन का यूज कर रहा हूँ और इसके अंदर पास कर दे रहा हूँ ओरिजिनल लिस्ट अपनी, जिस एल एस टी, ठीक है। तो L S T original list मैंने इसमें पास कर दी Sorted फंक्शन के अंदर। तो what I am expecting is कि जब ये Sorted फंक्शन ये लिस्ट ले लेगा तो ये क्या करेगा, इसको सॉर्ट करेगा, है ना, सॉर्ट करेगा और एक नया ऑब्जेक्ट क्रिएट कर देगा। मतलब ओरिजिनल लिस्ट को सॉर्ट किया जाएगा और आपको क्या मिलेगा, आपको एक नई लिस्ट बन जाएगी और उसको रेफरेंस कौन कर रहा होगा, सॉर्ट एल एस टी कर रहा होगा। अगर आपको ये चेक करना है तो जैसे मैंने अभी क्रिएट किया, अब मैं इसको प्रिंट कर दूंगा, ठीक है। तो साइमल्टेनियसली मैं प्रिंट भी कर देता हूँ, ठीक है। तो मैं आ, बल्कि मेंशन भी कर देता हूँ कि क्या प्रिंट कर रहे हैं। तो अपन फिलहाल एल एस टी प्रिंट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आपका एल एस टी आ गया। फिर हमने फिर से प्रिंट कॉल किया, ठीक है। और अब हम क्या कर रहे हैं, हम S O T list print कर रहे हैं, ठीक है, सॉर्ट लिस्ट प्रिंट कर रहे हैं। तो ये आ जाएगा S O T L S T, ठीक है। तो ये एल एस टी आ गया, L S T list print हो गया और सॉर्ट लिस्ट सॉर्ट लिस्ट के तरीके से इस तरीके से प्रिंट हो गया, ठीक है। Let's see what will happen. तो देखिए भाई आपकी लिस्ट ओरिजिनल वही वाली जैसे ओरिजिनल लिस्ट थी वैसी आ गई two eight one four six three seven, जैसे ओरिजिनल लिस्ट थी वैसे ही आपको देखने को मिलेगी यहाँ पे two eight one four six three seven. पर जो Sorted लिस्ट है, जो Sorted लिस्ट है, सॉर्ट लिस्ट, वो अब आपके सॉर्ट होके one two three four six seven eight इस तरीके से फॉर्म में आ गई, सॉर्ट होके आ गई। तो ये Sorted लिस्ट हो गई, समझ में आया। तो Sorted लिस्ट आपकी ये रही और आपकी ओरिजिनल लिस्ट ये रही ऊपर। तो आई होप आपको ये दोनों डिफरेंस समझ में आ गए होंगे क्या दोनों में डिफरेंस है और क्या चीज़ें हैं। तो हम किस चीज़ की बात कर रहे हैं वो आई होप आपको क्लियर होगा, राइट। तो ये है आपका भाई Sorted लिस्ट और मतलब नॉर्मल लिस्ट का अंतर। तो हमेशा ध्यान रखना जब भी आप Sorted फंक्शन का यूज करते हो तो आपको क्या मिलता है, एक नई लिस्ट बन जाती है, मिल जाती है, ठीक है। अच्छा, अगर आपको ओरिजिनल लिस्ट में ही सॉर्ट करना है तो उसका एक नया तरीका एक और है, built in function है। built in function नहीं है एक्चुअली, लिस्ट मेथड है, तो वो हम उसके बारे में आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे। अभी फिलहाल हम इसमें देखते हैं, जब वो डिस्कस करेंगे तभी इन दोनों में डिफरेंस भी देखेंगे, ठीक है। फिलहाल आई होप आपको आपको Sorted समझ में आ गया होगा कि Sorted कैसे काम कर रहा है, ठीक है। तो आई होप ये पार्ट आपको क्लियर होगा, ठीक है। तो ये आपको ओरिजिनल लिस्ट से ओरिजिनल लिस्ट को किसी भी लिस्ट को आपको सॉर्ट करना आ गया है, राइट, आई होप दैट, ठीक है। अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम कुछ वेराइटीज इसमें ट्राई करने वाले हैं, कुछ वेराइटीज या पॉसिबिलिटीज इसमें हम चेक करने वाले हैं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले एक नई लिस्ट बनाते हैं। तो मैं बनाता हूँ यार एल वन के नाम से एक नई लिस्ट, ठीक है। और इस लिस्ट में मैं रखने वाला हूँ फिलहाल integers, which is minus one comma minus two comma minus sorry comma zero, एक नहीं हम शफल करते हैं, वन कॉमा जीरो कॉमा टू इस तरीके से। तो एक ही लिस्ट बना दी मैंने, L one is equal to minus one minus two one zero two, ठीक है। अब मुझे क्या करना है भाई, मुझे इसको सॉर्ट करना है। अब मैं एक नया ऑब्जेक्ट हर बार क्रिएट नहीं कर रहा, मैं सीधे सीधे प्रिंट करके आपको दिखाता हूँ ओरिजिनल लिस्ट क्या है, ठीक है। तो मैं सबसे पहले दिखाता हूँ आपको ओरिजिनल लिस्ट। ओरिजिनल लिस्ट हमारी क्या थी, ठीक है, ये मैं आपको दिखा दूंगा। और इसके बाद हम क्या चलेंगे देखने, हम चलेंगे देखने, सॉरी, हम देखने चलेंगे Sorted लिस्ट। तो मैं यहाँ पे साइमल्टेनियसली प्रिंट कर दूंगा कि मुझे चाहिए क्या, मुझे चाहिए Sorted लिस्ट, और, और यहाँ आ जाएगा आपका Sorted, और यहाँ हम पास कर देंगे एल वन। ठीक है, तो हम चेक कर रहे हैं कि क्या हम इंटीजर्स को कर सकते हैं सॉर्ट। ठीक है, तो that is what we are checking. Normal वाला तो चेक कर ही लिया हमने, है ना, नॉर्मल नंबर्स जो नेचुरल नंबर्स होते हैं। फिलहाल हम Sorted नंबर्स को चेक कर रहे हैं कि क्या ये हम इसको सॉर्ट कर सकते हैं। तो लेट्स सी भाई इंटीजर्स को सॉर्ट किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता। यस, इनको किया जा सकता है। तो ओरिजिनल लिस्ट इज ऐसे ओरिजिनल आ गई आपकी जो भी थी, minus one, minus two, one, zero, two. Sorted list क्या आ गई, तो Sorted आपकी डिसेंडिंग सॉरी असेंडिंग ऑर्डर में, मतलब सबसे छोटा नंबर विच इज माइनस टू। इनमें सबसे छोटा नंबर क्या है, माइनस टू। तो माइनस टू सबसे पहले, फिर माइनस वन, फिर जीरो, फिर वन और फिर टू आ गया। तो इस तरीके से ये आपकी जो लिस्ट आ गई ये Sorted लिस्ट आ गई, मतलब जो आपके इंटीजर्स हैं उनको भी सॉर्ट किया जा सकता है। ठीक है, परफेक्टली सॉर्ट किया जा सकता है। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी उनको। <coughs> राइट, अब जैसे आपने इंटीजर्स को सॉर्ट किया, लेट्स चेक कि या अब यही चीज़ मैं कॉपी पेस्ट मारूंगा, ठीक है, कमेंट आउट भी करता चलूंगा और इसको मैं कॉपी पेस्ट करता चलूंगा और हम डिफरेंट लिस्ट में इसको ट्राई करने वाले हैं अब आगे। जैसे हमने अभी फिलहाल इंटीजर्स में चेक कर लिया कि इंटीजर्स को आप सॉर्ट कर सकते हो। Now we would be checking कि क्या आप किसी भी फ्लोटिंग पॉइंट नंबर को भी कर सकते हो क्या, तो वो देख लेते हैं। तो सपोज मैंने four point four comma two point two comma one point one comma three point three comma five point five इस तरीके से कुछ बना दिया। एंड वी आर चेकिंग कि क्या इस फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स के कलेक्शन को, मतलब लिस्ट को हम क्या सॉर्ट कर सकते हैं। तो लेट्स सी, तो यस भाई आप कर सकते हो। तो ओरिजिनल लिस्ट इज 4.4, 2.2, 1.1, 3.3 एंड 5.4, सॉरी 5.5। और आपको Sorted में क्या मिला, तो सबसे पहले 1.1 सबसे छोटा, फिर 2.2 दूसरा, फिर 3.3 तीसरा, फिर 4.4 चौथा, फिर 5.5 फिफ्थ वन। तो इस तरीके से आप सॉर्ट कर सकते हो। इवन आप इसका मिक्सचर भी यूज कर सकते हो with, with what, with, uh, that division part, है ना। तो डिवीजन के साथ इसको चेक भी कर सकते हो। आई डोंट नीड दिस, मैंने शॉर्टकट की दबा दी थी गलती से। चलिए अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं फटाफट डेसिमल्स और उनको क्लब करता हूँ, मतलब 1.3 comma 5.6 comma, uh, five by nine seven suppose comma six by three comma six point four comma five point nine इस तरीके से, है ना, कॉमा, uh, सेवन बाय टू इस तरीके से वी आर चेकिंग। तो क्या इसको मैं कर सकता हूँ सॉर्ट? यस भाई बिल्कुल मैं सॉर्ट कर सकता हूँ। और एक्चुअली में वो जो आपने, अ, फ्रैक्शंस लिखे हैं वो फ्रैक्शंस है ही नहीं, वो फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स कन्वर्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो जैसे यहाँ पे हो भी गए तो 1.3, 5.6, 0 पॉइंट दिस आ गया, फिर 2.0, फिर 6.4, 5.9, 3.5। इनको सॉर्ट किया तो सबसे पहले आ गया आपका 0.714, फिर 1.3, फिर 2.0, 3.5, 5.6, 5.9, 6.4। अब अगेन ये सॉर्ट होके आपका आ गया है। तो इस तरीके से आप फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स को भी सॉर्ट कर सकते हो, पॉसिबल है।
अब जैसे हम फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स को सॉर्ट कर सकते हैं, क्या हम इसी तरीके से कॉम्प्लेक्स नंबर्स को भी सॉर्ट कर सकते हैं? जरा वो भी देख लेते हैं यार, ठीक है। मतलब मैं देख रहा हूँ two plus three J comma one plus five J comma eight minus seven J comma nine plus four J, सब इस तरीके से कुछ भी रैंडम नंबर्स मैंने डाल दिए हैं। लेट्स चेक कि क्या मैं इनको सॉर्ट कर सकता हूँ। तो नहीं भाई, इनको मैं सॉर्ट नहीं कर सकता। और एरर देखो क्या है, तो टाइप एरर आपको देखने को मिला, ग्रेटर देन या लेस देन, कोई भी आप ऑपरेटर से कह लो, ठीक है। राइट वाला अगर बड़ा है तो ग्रेटर देन, ठीक है, मतलब आप you can mix that. Not supported between instances of complex and complex, मतलब ये सिंबल जो आपने ग्रेटर देन या लेस देन का आप यूज कर रहे हो, that is not supported between the instances complex and complex. जो कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स को आप, ओके, अब मैंने शायद मेरे ख्याल से गलत भी लिख रखा है यहाँ पे स्पेलिंग, ये एल I S T है, राइट, और ऊपर भी दोनों जगह मैंने गलत लिखी है स्पेलिंग, है ना, ये एल I S T हो गया, और आई थिंक सो वो ये भी गलत है, ओके आई थिंक सो उसके बाद सही है, ठीक है। तो हम क्या कह रहे हैं भाई यहाँ पे कि जो आप दो Sorted सॉरी दो कॉम्प्लेक्स नंबर्स में जो आप देख रहे हो कि क्या बड़ा है क्या छोटा है, वो अलाउड ही नहीं है ऑपरेशन, मतलब ग्रेटर देन और लेस देन का ऑपरेशन आप परफॉर्म ही नहीं कर सकते ऑन कॉम्प्लेक्स नंबर्स। तो जब आप वो चीज़ परफॉर्म नहीं कर सकते तो उसका आउटपुट नहीं देखने को मिलेगा। तो इसीलिए हम क्या कह रहे हैं कि ये नंबर्स जो है आपके सपोर्ट ही नहीं करते ग्रेटर देन या लेस देन ऑपरेशन, तो इस पे Sorted फंक्शन रन करने का कोई सेंस ही नहीं, कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्या देखने को मिला, उसी को कॉपी करके हम यहाँ पे लिख भी देंगे, ठीक है। तो क्या आपको सॉर्ट मतलब टाइप एरर देखने को मिला, अनसपोर्टेड ऑपरेशन, ठीक है, comparison operator unsupported U H you can't perform. तो इसीलिए आपको वहां पे क्या देखने को मिल गया, टाइप एरर देखने को मिल गया, ठीक है। तो कॉम्प्लेक्स नंबर्स पे तो हम नहीं कर सकते भाई, ठीक है, कॉम्प्लेक्स नंबर्स पे यही ऑपरेशन हम परफॉर्म नहीं कर सकते, कॉम्प्लेक्स नंबर पे नहीं कर सकते, ठीक है। बाकी देखते हैं कि बाकी क्या क्या है possibility. So next we are going forward, next we are taking none, ठीक है। मतलब पहले तो एक काम करते हैं, पहले तो शफलिंग कर लेते हैं, ठीक है। पहले तो आपके जो स्पेशल मतलब बूलियन वैल्यूज को शफल कर लेता हूँ पहले मैं, है ना, और, और साथ में नन उठा लेता हूँ, तो दोनों तीनों को देख लेते हैं कि क्या इनमें से सॉर्ट कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते पहले तो, ठीक है। तो अगर आप इसमें देखो तो आप इसमें सॉर्ट नहीं कर सकते, किसको सॉर्ट नहीं कर सकते, आप नन टाइप को सॉर्ट नहीं कर सकते। तो greater than symbol not supported between instances of none type, तो नन टाइप पे आप नहीं कर सकते। अच्छा, केवल नन टाइप लिखूं तो क्या होगा वो भी देख लेते हैं जरा। इसको अन इसको कमेंट आउट किया मैंने और इसको फिर से ओपन किया और यहाँ पे दोबारा से नन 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 लिख दिया। ऑल्दो उसका कुछ सेंस नहीं है बट चलो ठीक है, देख लेते हैं एक बार कि नन के लिए चलेगा नहीं चलेगा, ठीक है। ऑल्दो इसका कुछ सेंस नहीं बनता बट ठीक है।
पर मैं आपको ये चीज़ दिखाना चाह रहा था कि यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा error which is this operation is not supported between instances of none type and none type. मतलब नन नन टाइप में भी अगर नन नन आपने मेंशन किया है तो यार देखो हमेशा ध्यान रखना, आपसे सेंस का मतलब नहीं है। क्वेश्चन जब पूछा जाएगा तो आपसे कह देगा कि आप दो नन वाले ऑपरेशंस को परफॉर्म कर रहे हो, सो यू शुड नो कि नन आप किसी के साथ इंसर्ट भी कर दोगे तो नन में आपको एरर देखने को मिलेगा, बिकॉज नन को आप किसी के साथ कंपेयर नहीं कर सकते। आपको क्या देखने को मिलता है, आपको टाइप एरर देखने को मिलता है, ठीक है। तो यही दिखाने के लिए मैंने आपको ये दिखाया भी ऑपरेशन कि आप ये करके देखिए, ठीक है। अब जैसे आपने यहाँ पे भी देखा और यहाँ पर भी यही था कि यार अब नन टाइप में फिर से वही दिक्कत आ रही थी with what operation with bool के बूलियन के साथ नहीं कर पा रहे थे आप, है ना। तो none type and boolean operations को आप कंपेयर नहीं कर पा रहे हो, तो comparison operator is not allowed for none type and boolean values, right. तो इसीलिए यहाँ पे आपको एरर देखने को मिला, ठीक है। बट व्हाट इफ कि अगर मैं बूल बूल वैल्यूज को सब कंपेयर करूं, ठीक है, तो वो देख लेता है बूल बूल में लॉजिकल है, ठीक है, काम भी आएगा लॉजिकल भी, क्योंकि यहाँ पे ट्रू फॉल्स आ रहा है, तो दैट इज लॉजिकल। क्लब कर दिया जाएगा बाकी आपके नंबर्स के साथ, तो हमेशा ध्यान रखना उस चीज़ को। ओके, गलत चीज़ को मैंने कॉपी पेस्ट मार दिया फिलहाल, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे क्या डालना है, ट्रू फॉल्स वाला पार्ट डालना है, मतलब बूलियन वाले डालने, तो true comma false comma false comma true, ठीक है। क्या इसको मैं सॉर्ट कर सकता हूँ? तो यस भाई, इसको मैं सॉर्ट कर सकता हूँ, परफेक्टली सॉर्ट कर सकता हूँ, बिकॉज इसको नंबर के तरीके से ट्रीट किया जाता है। तो ये ट्रू फॉल्स फॉल्स ट्रू आप बिल्कुल सॉर्ट कर सकते हो। ये ओरिजिनल लिस्ट आपने बनाई थी अभी, वो आपकी ओरिजिनल लिस्ट प्रिंट हो गई, ट्रू फॉल्स फॉल्स ट्रू, ठीक है। बट जब आपने इसको सॉर्ट किया तो Sorted लिस्ट में क्या प्रिंट हुआ आपका, सबसे पहले दो फॉल्स प्रिंट होगा, जिसमें दो फॉल्स थे, ये जो दो फॉल्स थे, ये दो फॉल्स पहले प्रिंट हो गए, और फिर इन दोनों फॉल्स के बाद आपके ट्रू ट्रू प्रिंट हो गया। तो पहला ट्रू ये रहा, ये ट्रू आ गया यहाँ पे, और ये दूसरा ट्रू, ये आपका ट्रू प्रिंट हो गया यहाँ पे। तो आपको false false true true print हो गया। और इस तरीके से आपकी ओरिजिनल लिस्ट और Sorted लिस्ट आपको देखने को मिलेगी। तो आप बूलियन पे बिल्कुल कंपैरिजन ऑपरेटर रन कर सकते हो, मतलब सॉर्ट कर सकते हो आप बूलियन पे। बूलियन जो भी लिस्ट है, बूलियन वैल्यूज जो होल्ड कर रहा है एक लिस्ट, उस पर आप डेफिनेटली क्या कर सकते हो, आप उस पर डेफिनेटली सॉर्ट ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हो और सॉर्ट फंक्शन रन कर सकते हो, वो सॉर्ट कर देगा उसको, treating this false as zero and this true as one. Even अगर आप चाहो तो इसी चीज को मैं नंबर्स के साथ मिक्स भी कर सकता हूँ। तो जैसे आपने देखा कि बूलियन पे आप कर सकते हो, इवन आप इस बूलियन को नंबर के साथ मिक्स करके भी सॉर्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। दिखाता हूँ चलो। तो जैसे मैं सपोज एक ट्रू और एक फॉल्स ले लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे टू कॉमा वन कॉमा जीरो आ जाता है, ठीक है। And let's see what will be the answer of this.
तो क्या है देखो, सबसे पहले फॉल्स है, देखो ये ओरिजिनल लिस्ट है ट्रू फॉल्स टू वन जीरो वो थी। अब इसका जब इसको सॉर्ट किया तो फॉल्स सबसे पहले आया, तो फॉल्स कीवर्ड सबसे पहले, फिर जीरो, फिर आपका इसमें से क्या है ट्रू वैल्यू, तो ट्रू वैल्यू में सबसे पहले ट्रू आ गया, आ गया ट्रू विच इज वन, तो वन आ गया यहाँ पे ट्रू, उस ट्रू के बाद आ गया वन और फिर आ गया ट्रू। मतलब देखो क्या कि आप इस ट्रू फॉल्स को क्लब कर सकते हो इसके साथ, किसके साथ, बाकी नंबर्स के साथ, और इस फॉल्स को जीरो ट्रीट किया जाएगा, ट्रू को वन ट्रीट किया जाएगा, और फॉल्स की प्रायोरिटी पहले रहेगी जीरो से, तो फॉल्स पहले देखा जाएगा, फॉल्स को सबसे पहले रखा जाएगा जीरो से भी पहले, और ट्रू को वन से पहले रखा जाएगा, ठीक है। तो वहां पे यहाँ पे देख पा रहे हो जीरो से पहले फॉल्स, ट्रू वन से पहले ट्रू देखने को आपको मिल रहा है। तो इस तरीके से इसका आउटपुट आ रहा है। अब यही चीज मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि यही ऑपरेशन, मतलब यही यही चीज जो मैंने अभी आपका रन कर रखी है ना, यही आपको क्वेश्चन में दे देंगे कि इस तरीके से एक लिस्ट बना रखी है, इसको सॉर्ट किया तो बताओ आउटपुट क्या है। अब अगर आपको नहीं पता होगा ट्रू फॉल्स को सॉर्ट कर सकते हो तो कह दोगे कि एरर है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना कि आप ट्रू फॉल्स को सॉर्ट कर सकते हो, बट इसी में अगर मैंने इसी में आपका रादर देन दिस अगर मैंने ऐसा किया होता कि मैंने यहाँ पे नन भी जोड़ दिया होता तो क्या होता भाई, तो आपको देखने को मिलता एरर, राइट। तो नन अगर मैंने इसमें जोड़ दिया तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा error, type error which is none type को आप कंपेयर नहीं कर सकते किसी भी चीज से। तो वही हमें यहाँ देखने को मिल रहा है कि भाई नन आपने गलत इंसर्ट कर दिया, नन इज नॉट अलाउड। तो बस यही चीज आपको ध्यान रखना है। सेम एज इट इज यही क्वेश्चन आपको दोबारा से दे देंगे, मतलब पेपर में यही क्वेश्चन डाल के दे देंगे, तो आपको ध्यान रखना है कि none is not allowed, true false allowed है, नन अलाउड नहीं है, ठीक है। ट्रू फॉल्स अलाउड है, नन अलाउड नहीं है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो कॉम्प्लेक्स अलाउड नहीं है और नन टाइप अलाउड नहीं है। बाकी अभी तक हमने जो है क्या क्या देख लिया, हमने नॉर्मल इंटीजर्स देख लिए, फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स दे दिए, फ्रैक्शन के साथ देख लिया, ठीक है, बूलियन वैल्यूज देख ली। अब नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट आपके तरफ, मतलब नेक्स्ट आगे तरफ बढ़ते हैं अपन स्ट्रिंग की तरफ। अब स्ट्रिंग कैसे, तो लिस्ट के अंदर स्ट्रिंग आप डाल सकते हो, है ना, यस बिल्कुल डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से मैं कॉपी पेस्ट मारता हूँ और इसको पहले अनकमेंट करेंगे, ठीक है, और यहाँ डालने वाला हूँ मैं स्ट्रिंग बनाने वाला हूँ, ठीक है। स्ट्रिंग कैसे, सबसे पहले बी, अब कुछ मैंने एक लिस्ट ऑर्डर सेलेक्ट कर रखा है वो डालता हूँ, ऐसा चीज़ें मैं समझा सकूँ तो बी बी, ठीक है। अब ये सब लिस्ट ही तो है भाई, ये सब क्या है, स्ट्रिंग ही तो है, राइट, स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग के मतलब स्ट्रिंग का कलेक्शन है जो हमने लिस्ट के फॉर्म में दिया, तो ये स्ट्रिंग्स है। तो लिस्ट के अंदर स्ट्रिंग आ गई तो उसको सॉर्ट कर सकते हो, वो देख रहे हैं अपन। तो बी बी हो गया, फिर आ गया आपका, फिर आ गया ए बी डी, ठीक है, फिर आ गया आपका, फिर आ गया ए सी, ठीक है, फिर आपका आ गया, फिर ए बी आ गया सपोज, ठीक है, फिर आपका आ गया ए बी सी, ठीक है, फिर आपका आ गया बी ए सी। इस तरीके से मैंने एक स्ट्रिंग बनाई है जिसमें सबसे पहले है बी, फिर है बी बी, फिर है ए बी डी, फिर आपका ए सी, फिर है आपका ए बी, फिर है आपका ए बी सी और फिर है B A C, right. This is the list. अब इससे मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ कि जब आप स्ट्रिंग को सॉर्ट करते हो तो क्या होता है। अब देखो यार, जब आप स्ट्रिंग को सॉर्ट करने चलते हो तो बात क्या होती है कि जब भी आप स्ट्रिंग को सॉर्ट कर रहे हो तो सिचुएशन ये है कि यहाँ पे लेंथ के हिसाब से सॉर्ट नहीं होगा। सबसे पहली चीज आपको जो ध्यान रखनी है, यहाँ पे ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा कि आप कहो कि यार सर पहला आपकी जो भी स्ट्रिंग्स है उसकी जो लेंथ वन वाली है वो सबसे पहले आ जाएगा। तो आप ये बिल्कुल ये कह सकते हैं कि यहाँ पर जो मैंने लिस्ट की लिस्ट बनाई है स्ट्रिंग्स की, इसमें एक एलिमेंट है बी जिसकी लेंथ वन है, तो वो सबसे पहले आएगा। फिर दो लेंथ वाले आपको दो दिख रहे हैं ए सी ए बी और बल्कि दो तीन दिख रहे हैं बी बी बी, फिर ये आएंगे और फिर बाकी तीन वाले चलेंगे। ऐसा नहीं होता है, ऐसा नहीं होता। ऑन द अदर हैंड क्या होता है वो भी आपको मैं सॉर्ट करके दिखाता हूँ कि क्या आएगा, सॉर्ट करके आपको समझ में आएगा बेटर। अब यहाँ देखना क्या हुआ है, पहले दो वाला आया, फिर तीन वाला भी आ गए, दो तीन वाले आ गए हैं, फिर दो वाला, फिर एक वाला बीच में आ गया, फिर मतलब लेंथ के बेसिस पे तो सॉर्टिंग है ही नहीं। तो ये सॉर्टिंग सॉर्टिंग है किसके बेसिस पे? तो यार ये सॉर्टिंग आपका डिक्शनरी बेसिस पे। मतलब क्या होता है कि जब भी आपको स्ट्रिंग्स को सॉर्ट करना होता है तो सबसे पहले आपके इंडिविजुअल फर्स्ट कैरेक्टर को सबको कंपेयर किया जाता है कि फर्स्ट कैरेक्टर सबसे पहले सबसे छोटा किसका है, और सबसे छोटा किसका होता है, सबसे छोटा होता है आपका स्ट्रिंग का जो भी, मतलब अगर आप एबीसी से शुरू करो तो उसको नंबर दे दो तो A is one, B is two, C is three, इस तरीके से, ठीक है। तो अगर मैं कंपेयर करूं उसमें सबके स्मॉल कैरेक्टर्स को तो ये बी दिख रहा है मुझे, ये ए दिख रहा है, ए दिख रहा है, ए दिख रहा है, ए दिख रहा है, बी दिख रहा है, बी दिख रहा है। तो मुझे दिख रहे हैं पहले एक दो, बल्कि यहाँ सेलेक्ट करता हूँ, एक दो तीन चार, मुझे चार ए वाले दिख रहे हैं, तो ये चारों ए सबसे पहले आना चाहिए। और देखो यहाँ पे है एक दो तीन चार, चार ए सबसे पहले और फिर बी बाद में, ठीक है। फिर बाकी के चार देख लो, सॉरी बाकी के तीन देख लो, बी है स्टार्टिंग वाले। मतलब सबसे पहले ए सेलेक्ट किया गया फिर बी। तो सबसे पहले क्या आएगा आपके ए आएंगे, फर्क नहीं पड़ता क्या लेंथ है, बट ए सबसे पहले आएंगे। अब ये मतलब इनमें तो हमने इन चारों को तो सिलेक्ट कर लिया कि बाकी उसे अलग है, ये चार सबसे पहले आएंगे, ठीक है, बाकी तीनों बाद में आएंगे, बट इन चारों में कौन पहले आएगा? तो अब पहला लेटर अगर सेम है तो दूसरे लेटर पे चलो भाई। तो दूसरा लेटर मुझे दिख रहा है बी, दूसरा लेटर दिख रहा है सी, दूसरा लेटर दिख रहा है बी, दूसरा लेटर दिख रहा है बी। तो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि यार इन तीनों का मतलब ये बी और ये दोनों का, ठीक है, इन दोनों में बी है तो इन तीनों पहले आने चाहिए, मतलब ए बी डी पहले आना चाहिए। देखो ए बी डी थर्ड पे है, फिर ए बी फर्स्ट पे है और ए बी सी सेकंड पे, तो ये पहले तीन आ गए, ठीक है। अब इसमें भी मुझे दिख रहा है कि यार बी बी सेम है तो उसके बाद आगे सेलेक्ट करो। तो मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि यहाँ पे आगे डी है, यहाँ पे आगे सी है, इसके आगे कुछ भी नहीं है, तो जिसके आगे कुछ नहीं उसको कैसे कंपेयर करोगे? तो सबसे पहले वही डाल दो, तो ए बी सबसे पहले आ गया, अब उसके बाद आ गया ए बी के बाद सी पहले आ गया और फिर डी आ गया, तो ए बी के बाद सी और फिर डी। इसके बाद ए ए वाला एक और बचा होता तो ए सी, मतलब बी के बाद जो सेकेंड लेटर को कंपेयर करके बी के बाद सी आ गया। इस तरीके से आपका ये ए वाला पूरा सॉर्टिंग हो गई। अब इसी तरीके से आप बी को सॉर्ट करोगे तो बी को जब आप सॉर्ट करोगे तो देखो बी वाले सारे सेम यहाँ पे है, उसमें भी नेक्स्ट कैरेक्टर जिसका नहीं है वो पहले आ जाएगा, तो यहाँ पे सबसे पहले ये आ गया जिसका नेक्स्ट कैरेक्टर नहीं है। फिर इसके बाद आपको दिख रहा है ए, तो सबसे पहले ए वाला आ गया, ठीक है, बी वाला फिर दूसरे बाद में आ गया, और इस तरीके से आपकी सॉर्टिंग होगी। तो स्ट्रिंग्स में आपकी जो डिक्शनरी है उसके हिसाब से सॉर्टिंग होती है, ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब जैसे फिलहाल मैंने आपको ये सॉर्टिंग दिखाई स्मॉल लेटर्स के साथ, यही सॉर्टिंग मैं आपको दिखाऊंगा कैपिटल लेटर्स के साथ भी, ठीक है, तो वो भी देखते हैं। चलो चलो इसको कॉपी कर लेता हूँ, कट इट, पेस्ट कर दिया मैंने इसको यहाँ पे, राइट, इसको अनकमेंट कर दूंगा। और अब यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, या बल्कि इसी में क्या पास करूँगा, कैपिटल ए पास कर दिया सपोज मैंने, इसमें स्मॉल बी छोड़ दिया, इसमें स्मॉल ए छोड़ दिया, इसमें कैपिटल बी कर दिया, इसमें कैपिटल सी कर दिया, इसमें कैपिटल डी कर दिया, इसमें हमने सपोज बी कर दिया, ठीक है, स्मॉल नहीं सर स्मॉल बी हो चुका है, स्मॉल डी कर दिया सपोज, ठीक है। नाउ लेट्स सी कि इसको कैसे सॉर्ट किया जाएगा, ठीक है, और डेफिनेटली इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, बिल्कुल सॉर्ट होगा, परफेक्टली सॉर्ट होगा। और हमेशा ध्यान रखिएगा कि आपका जो कैपिटल लेटर्स है वो सबसे पहले आ गए यहाँ पे, ठीक है, Sorted लिस्ट में सबसे पहले आपके कैपिटल लेटर्स आ गए और फिर आपके स्मॉल लेटर्स आ गए। तो हमेशा ध्यान भी रखिएगा कि ये एस्काई वैल्यू के तरीके से होता है सीक्वेंस्ड। एस्काई वैल्यू में भी क्या होता है, सबसे पहले आपके कैपिटल लेटर्स आते हैं, राइट, कैपिटल सॉरी 65 पे कैपिटल ए होता है, 26 के गैप के बाद आपका स्मॉल लेटर्स शुरू होते हैं। मतलब सबसे पहले क्या आता है, कैपिटल लेटर्स आते हैं, तो capital A, capital B, capital C. तो जैसे आपने अभी ऊपर देखा उसी तरीके से वहां पर भी आपकी होती है सिलेक्शन, है ना। बट अगर आपको कैपिटल और स्मॉल में से सिलेक्शन करना है तो सबसे पहले कैपिटल लेटर्स आएंगे, चूज करोगे आप सारे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप ए तो कैपिटल वाला भी चलेगा और स्मॉल वाला भी चलेगा, ऐसा नहीं है, उनमें से सेलेक्ट नहीं करना है, कैपिटल स्मॉल में से ए ए सेलेक्ट नहीं करना है। क्या होगा ऑन द अदर हैंड, आपके सारे कैपिटल लेटर्स पहले सेलेक्ट होंगे और फिर सारे स्मॉल लेटर्स सेलेक्ट होंगे, सारे कैपिटल और सारे स्मॉल, तो सारे कैपिटल पहले आ जाएंगे और सारे स्मॉल बाद में आएंगे। इस तरीके से आपका हमेशा सिलेक्शन होता है, ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है, जब भी हम सिलेक्शन की बात करते हैं कैपिटल स्मॉल, ठीक है। तो कैपिटल स्मॉल भी अगर आप मिक्स करोगे तो सबसे पहले कैपिटल, सारे कैपिटल पहले, उसको जैसे आपने ऊपर अरेंज किया था उसी तरीके से यहाँ पे अरेंज हो जाएगा, जिस तरीके से यहाँ पे किया था डिक्शनरी के हिसाब से, वैसे सबसे पहले सारे कैपिटल लेटर्स अरेंज हो जाएंगे, फिर सारे स्मॉल लेटर्स अरेंज हो जाएंगे, ठीक है। So just keep that point in mind.
ठीक है, अब जैसे हमने लिस्ट के अंदर स्ट्रिंग डाली, अब हम देखने वाले हैं क्या हम लिस्ट के अंदर लिस्ट डाल सकते हैं और अगर हम डालेंगे तो क्या होगा। ठीक है, अब लिस्ट के अंदर आप डेफिनेटली लिस्ट डाल सकते हो, वो बिल्कुल आप उसको ऑर्डर कर सकते हो, बट लिस्ट के अंदर आपने स्ट्रिंग ही डाल दिया तो वही सिचुएशन हो गई कि यार स्ट्रिंग के तरीके से ऑर्डर करो। तो हम नंबर देख रहे हैं कि लिस्ट के अंदर अगर हम नंबर डालते हैं तो, तो क्या होता है। ठीक है, सबसे पहले डाला वन कॉमा थ्री, फिर मैंने डाला लेंथ अलग one comma sorry one one comma two comma three, ठीक है, फिर नेक्स्ट मैंने लिस्ट डाली थ्री कॉमा फोर, फिर नेक्स्ट मेरी लिस्ट गई three comma one comma nine, फिर नेक्स्ट लिस्ट मेरी गई three comma four comma five और नेक्स्ट लिस्ट मेरी गई वन कॉमा टू, राइट। तो ये हो गई आपकी लिस्ट, राइट, ये आपकी लिस्ट हो गई। ठीक है, now we are seeing और we are trying to figure out कि अगर हम इसमें इसको सॉर्ट कर दें तो क्या होगा सिचुएशन। ठीक है, सो लेट्स Sorted इट इज. तो अब ओरिजिनल लिस्ट क्या है आपकी, ये थी, आपने इसको सॉर्ट किया तो देखो क्या हुआ, अगेन लेंथ के हिसाब से नहीं आया। ये नहीं है कि साइज स्मॉल मतलब जो टू लेंथ वाले वो पहले आ गए फिर और वन लेंथ वाले बाद में आए, no, that is not the case. क्या हुआ ऑन द अदर हैंड, ये बिल्कुल स्ट्रिंग वाली कहानी हुई, डिक्शनरी वाली कहानी हुई। मतलब सबसे पहले क्या है, हर उसके फर्स्ट कैरेक्टर को कंपेयर करो तो one one three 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 one, तो आपको दिख रहा है कि ये जितने भी हैं ये क्या है, ये थ्री वाले हैं, सबकी स्टार्टिंग थ्री से हो रही है, तो ये क्या पहुंच जाएंगे, आखिरी में पहुंच जाएंगे, और स्टार्टिंग में क्या आ जाएंगे, वन वन वाले आ जाएंगे। तो ये वन, ये दोनों वन और ये वाला वन। तो आप देखोगे वन कॉमा टू सबसे स्टार्टिंग में, फिर वन टू थ्री ये रहा और वन थ्री ये रहा। तो जितने भी वन स्टार्टिंग वाले हैं, जिसका भी स्टार्टिंग वन से हो रही है वो पहले है और थ्री वाले बाद में। देखो ये सारे थ्री वाले बाद में है और सारे वन वाले जो जिसका फर्स्ट कैरेक्टर वन है, फर्स्ट वाला जो पार्ट है वो वन है, वो पहले है। तो सारे वन वाले पहले आ गए और जो थ्री वाले वो बाद में आ गए। मतलब हर इंडिविजुअल हम कैरेक्टर को कंपेयर करते चल रहे हैं। फिर हमने किया क्या, सारे वन वाले तो साथ में आ गए, पर सबसे सारे वन वालों में भी कौन साथ में आएगा कौन अलग रहेगा उसका क्या करेंगे, तो फिर इसके लिए सेकंड लेटर पे चलेंगे। तो सेकंड देखो, सेकंड ये, ये थ्री है, ये टू है, ये टू है। तो हमने देखा कि यार ये तो लास्ट में आएगा क्योंकि यहाँ थ्री है, तो इसको तो छोड़ दिया। अब बचा हमारे पास इन दोनों में से ऑप्शन, मतलब वन टू थ्री और वन टू में से ऑप्शन, इसमें से कौन सा पहले आएगा। तो अगेन फिर ये टू क्योंकि कोलाइड कर रहा है तो थर्ड लेटर पे चलेंगे। तो थर्ड लेटर इसके पास तो है ही नहीं, तो ये सबसे पहले आ जाएगा। तो ये वन कॉमा टू पहले आ गया और इसके बाद क्या आ जाएगा आपका वन टू थ्री आ जाएगा और इसके बाद क्या आ जाएगा वन थ्री आ जाएगा। तो इस तरीके से आपका ये सॉर्ट हो गया। अब इसके बाद बचे हुए जो लेटर्स हैं आपके, सपोज ये three one nine three four और थ्री फोर फाइव ये जो भी है, है ना, इसको कैसे करेंगे, तो इसको हम कर सकते हैं इस तरीके से कि सपोज मुझे चाहिए तो मैंने क्या किया, मैंने कहा कि थ्री वन नाइन, अब जो थ्री से स्टार्ट होने वाले जितने भी हैं, तो जैसे थ्री से स्टार्ट होने वाले ये तीन मुझे दिख रहे हैं, ठीक है, तो three four three one nine three four five ये मुझे तीन दिख रहे हैं थ्री से स्टार्ट होने वाले। अब इसमें थ्री तो कंपेयर कर लिया, बट हमें नहीं पता कि क्या पहले आएगा, तो दूसरे लेटर पे चलो। तो फोर वन फोर, तो वन पहले आया तो देखो थ्री वन नाइन पहले आ गया।
फिर फोर वाले बाद में आएंगे, अब फोर वाले बाद में दो है, थ्री फोर है और थ्री फोर फाइव है, तो पहले क्या आएगा, तो जिसके बाद नेक्स्ट उसके बाद है ही नहीं, फोर के बाद नेक्स्ट कैरेक्टर है ही नहीं, तो फोर के बाद नेक्स्ट क्या है और इसमें नहीं है, तो थ्री फोर पहले और फिर थ्री फोर फाइव लास्ट में आएगा। तो इस तरीके से आपका क्या होगा, पूरी ये लिस्ट क्या हो गई, सॉर्ट हो गई। तो इस तरीके से आप लिस्ट के अंदर लिस्ट को सॉर्ट कर सकते हो। अगेन वही सेम तरीके से जैसे आपने स्ट्रिंग को किया डिक्शनरी के अंदर, जैसे आप करते हो वैसे, मतलब इंडिविजुअल हर कैरेक्टर को कंपेयर करते चलना है और उसको सॉर्ट करते चलना है, लेंथ के हिसाब से नहीं किया अभी आपने, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में आई आपको। लिस्ट में भी यही कहानी है, कैसे देखो दिखाता हूँ, इसको कॉपी करता हूँ, ठीक है, नेक्स्ट लाइन पे पेस्ट करूंगा इसको मैं, और नेक्स्ट लाइन में पेस्ट करूंगा, और क्या करूंगा, बस टपल बना दूंगा इसको, मतलब अंदर जो है इंडिविजुअल एलिमेंट्स टपल हो जाएंगे। कैसे हो जाएंगे देखो, तो यार क्विकली करने के लिए मल्टी कर्सर का यूज़ करेंगे अपन, और फटाफट इसको चेंज कर देंगे। तो ये बन गया टपल की आखिरी वाला, फिर इनिशियल चेंज मार लेते हैं फटाफट, ठीक है। तो देखो ये क्या बन गया, ये लिस्ट के अंदर टपल बन गया। लिस्ट के अंदर क्या है, टपल है। अब इसकी भी सेम कहानी है, यस भाई इसकी भी बिल्कुल सेम कहानी है जो आपने लिस्ट में भी देखी, ठीक है। देखो ये one three one two three three four three one nine three four five one two है, और इसमें देखो अब जो Sorted लिस्ट आई है वो क्या आई है, देखो one two one two three, ठीक है, फिर वन थ्री, फिर three one nine three four, length के हिसाब से नहीं है ना, एज इट इज वही प्रिंट हुआ है। क्या हुआ है, पहले आपके सारे वन वाले आ गए हैं, फिर सारे थ्री वाले आ गए हैं, ठीक है। अब वन वाले भी जो सारे आए हैं उसमें क्या है, टू वाला पहला है, फिर थ्री वाला, मतलब वही जैसे आपने ऊपर देखा वैसी सॉर्टिंग हो गई, जैसे लिस्ट में सॉर्टिंग थी वैसे यहाँ पर भी हो गई। अब जैसे आपने टपल में देखा वैसे आपका सेट में भी एग्जिस्ट करता है, ठीक है। जैसे दिखाता हूँ कैसे, अच्छा इसी को कॉपी पेस्ट कर लेते अपन, है ना, इसी, सॉरी इसको मैंने कट कर दिया गलती से, कॉपी और पेस्ट करके दिखाऊंगा। तो ये इसका ब्रैकेट्स, अच्छा ऐसे लेंथ अलग अलग है ना, दिक्कत ये है, तो इस वजह से गड़बड़ हो जाएगी नहीं तो, ठीक है। अब सही है। अब इसको मैं चेक करता हूँ कि क्या मैं इसको सॉर्ट कर सकता हूँ, लेट्स सी. यस भाई बिल्कुल वही उसी तरीके से सॉर्ट हो जाएगा, अगेन वही, ठीक है। क्या हो गया देखो, one three one three one two three one two three three four three four one three nine one three nine three four five three four five one two one two. क्या सॉर्ट हुआ? <laughs> ध्यान से सोचिएगा, क्या ये सॉर्ट हुआ? नहीं हुआ। मतलब क्या आप सेट को उसी तरीके से सॉर्ट कर सकते हो? नहीं भाई, उसी तरीके से आप सॉर्ट नहीं कर सकते। जो ओरिजिनल लिस्ट थी वही आ गई, ठीक है, जिसमें आपके वन वाले सारे साथ में नहीं है, आपके जो ऊपर ओरिजिनल लिस्ट थी ना वही एज इट इज प्रिंट हो गई। मतलब आप सेट को, सॉरी हाँ सेट, सेट को सॉर्ट नहीं कर सकते, एरर नहीं आएगा बट सॉर्टिंग भी नहीं होगी। तो यहाँ एक चीज नोट करके चलेगा, will not be sorted, ठीक है, ये सॉर्ट नहीं होगा। अब कब होता है सेट सॉर्ट वो हम डिटेल में डिस्कस करेंगे जब हम आ, सेट पढ़ रहे होंगे, ठीक है, तो वो चीज़ हम बाद में डिटेल में डिस्कस करेंगे, बट अभी ये देख लीजिएगा कि आप सेट को सॉर्ट नहीं कर सकते, ठीक है। साथ में अच्छा एक चीज़ और बताइए कि अगर मैं इसी में, अच्छा चलो इसमें तो नहीं बना सकता मैं, अलग से एक डिक्शनरी बना दूं फिर क्या होगा? अच्छा ऑल इसको कॉपी पेस्ट तो कर ही सकते हैं अपन, है ना, फॉर्मेट तो कॉपी पेस्ट कर ही सकते हैं, ठीक है। अनकमेंट किया और यहाँ पे मैं बना दूंगा डिक्शनरी एक, ठीक है, अलग अलग डिक्शनरी बना देंगे, which is a comma one, a is corresponding to one, then b is corresponding to two, then c is suppose corresponding to three। चलो अभी मैंने सपोज, अच्छा एक काम करते हैं, इसको सी कर लेते सपोज, है ना, इसको सी कर लेते हैं क्योंकि शफलिंग पता चले ना, ऑल उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, बट चलो ठीक है देखते हैं। अब इस तरीके से मैंने सेट बना, मतलब सेट के अंदर क्या, सॉरी लिस्ट के अंदर क्या करते हैं, लिस्ट के अंदर डिक्शनरी डाल दी, ठीक है। तो क्या डिक्शनरी सॉर्ट हो जाएगी? आंसर इज नो। इसमें क्या आ जाएगा आपको, एरर आ जाएगा कि आप ये ऑपरेटर परफॉर्म ही नहीं कर सकते इस इंस्टेंस में। मतलब डिक्शनरी केस में क्या होगा, आपको एरर देखने को मिल जाएगा। डिक्शनरी केस में क्या होगा भाई, एरर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। अच्छा इवन अगर मैं इसी डिक्शनरी को ऐसा करूं ना, अच्छा एक चीज और दिखाता हूं, ठीक है, एक चीज और दिखाता हूं, तो यहां तो आपको एरर देखने को मिला। साइमल्टेनियसली अगर मैं ऐसा करूं कि इसमें ये हटा दूं, ठीक है, और इसको एक ही डिक्शनरी बना दूं, मतलब लिस्ट के अंदर एक ही डिक्शनरी है और इसके अंदर सारे एलिमेंट्स है, तो इसको अगर मैं सॉर्ट करना चाहूँ तो क्या ये सॉर्ट हो जाएगा? आंसर इज नहीं, ये सॉर्ट नहीं होगा, बट एरर भी नहीं आएगा, एरर नहीं आएगा बट ये सॉर्ट भी नहीं होगा। एज इट इज, जैसे अपने भी सेट में हुआ था ना कि A as it is A one one C C two two B B three three as it is आ गया, तो ये एज इट इज आपको आ जाएगा, मतलब विल नॉट बी सॉर्टेड की कैटेगरी में ये आपको डाल सकते हो विदाउट एनी एरर, पर विल नॉट बी सॉर्टेड की कैटेगरी में इसको डाल सकते हो, ठीक है। तो इसको आप सॉर्ट नहीं कर सकते, क्यों नहीं कर सकते आप कैसे करोगे ये हम देखेंगे जब हम सेट्स एंड डिक्शनरी पढ़ रहे होंगे, ठीक है, क्योंकि अभी तो लिस्ट पढ़ रहे हैं ना, लिस्ट पर ध्यान देते हैं। अच्छा एक चीज और, एक पॉइंट और, अब जैसे सपोज हमने इंडिविजुअल लिस्ट बनाया, इंडिविजुअल स्ट्रिंग बनाया, इंडिविजुअल टपल बनाया, क्या हम इनको मिक्स कर सकते हैं? क्या हम लिस्ट, टपल और स्ट्रिंग साथ में हो सकते हैं? तो चेक कर लेते हैं यार, ठीक है। तो मैं कुछ नहीं करूंगा, मैं इसी वाले को कॉपी करूंगा और इसमें से एक लिस्ट बना दूंगा बस, आखिरी वाले को पता चल जाएगा हमें, ठीक है। तो इसमें से है ना एक बस उठा के क्या करूंगा, एक मैं सॉरी मुझे लिस्ट बना था, मैंने गलती से सेट वाली कर दी, ठीक है। तो मैंने एक सेट बना, लिस्ट बना दी, तो क्या ये पॉसिबल है?
तो नहीं भाई ये पॉसिबल नहीं है। क्या आ जाएगा आपका एरर आ जाएगा वापस से टाइप एरर, और एरर वही आएगा कि आपका जो है लिस्ट और टपल को कंपेयर नहीं कर सकते। लिस्ट लिस्ट को कंपेयर कर सकते हो, टपल टपल को कंपेयर कर सकते हो, ठीक है, पर आप लिस्ट और टपल को कंपेयर नहीं कर सकते, ठीक है, लिस्ट और टपल को आप कंपेयर नहीं कर सकते, ये आपको एरर देखने को मिल जाएगा। तो मिक्सिंग मत करना, ठीक है, मिक्सिंग इज नॉट अलाउड, तो मिक्सिंग मत करना। तो ये समझ में आया भाई Sorted का। अब काफी चीजें देख ली है, ठीक है, ऑल्दो अभी हमारी दो पॉसिबिलिटी बची है, क्या कि अभी तक हमने Sorted फंक्शन का सिर्फ एक आर्ग्यूमेंट या एक पैरामीटर एक्सप्लोर किया है, ठीक है, आर्ग्यूमेंट कहना चाहिए मुझे, ठीक है, एक आर्ग्यूमेंट हमने एक्सप्लोर किया है विच इज कि आप उसमें जो लिस्ट सीक्वेंस पास कर देते हो, इसके अंदर दो और है which is key and reverse. मतलब अब एक ही मैं बताऊंगा, सारी की पॉसिबिलिटी नहीं दिखाऊंगा आपको, एक में ही दिखाऊंगा, ठीक है। मतलब मैं ये चाह रहा हूं कि जैसे अभी अभी हमने क्या किया था, हमने अभी फिलहाल इस वाले एलिमेंट को सॉर्ट किया था, या मैं फर्स्ट वाले को देखते हैं, ठीक है, इस वाली लिस्ट को सॉर्ट किया था, ओरिजिनल लिस्ट क्या था, Sorted लिस्ट क्या था, ये हमने चेक कर लिया था, ठीक है। बल्कि यहाँ पे मैं करता हूँ, इसको कॉपी पेस्ट करता हूँ, ठीक है, ये आ गया आपका, ये हो गई सिचुएशन। अब इसमें ये था कि यार आपकी ओरिजिनल लिस्ट है, ये लिस्ट आ गई, ठीक है, Sorted लिस्ट है, Sorted लिस्ट आ गई, है ना, असेंडिंग ऑर्डर, सॉरी हाँ असेंडिंग ऑर्डर में लिस्ट हो गई, चेक हो गई। व्हाट इफ अगर आपको इसको सॉर्ट करना है डिसेंडिंग ऑर्डर में, मतलब बड़ा पहले आया छोटा बाद में आया, तो वो कैसे सकते हो, तो वो देखते हैं, ठीक है। तो यहां लिखता हूं असेंडिंग ऑर्डर और ये क्या है आपकी डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है, ये डिसेंडिंग ऑर्डर की Sorted लिस्ट है, ठीक है, ये Sorted लिस्ट है। अब वो कर कैसे सकते हो, तो यार बहुत आसान सा तरीका है आपका उसका। अब कुछ नहीं करना, आपको Sorted डालना है, है ना, जैसे Sorted आप डालते हो Sorted डालना है, इसको ओपन करना है, इसमें पास क्या करना है आपको, इसमें लिस्ट पास कर देनी है which is L S T, जो भी लिस्ट आपने बनाई है तो एल एस टी पास कर देनी है जैसे नॉर्मली करते हो। साथ में आपको इसका एक आर्गुमेंट और फुलफिल करना है विच इज रिवर्स. तो आपको डालना है रिवर्स, खुद आ जाएगा, रिवर्स डालोगे इज इक्वल्स टू में आ जाएगा, और रिवर्स में आपको क्या डालना है, रिवर्स ट्रू है कि फॉल्स है ये आपको डालना है, ठीक है। तो रिवर्स ट्रू है कि फॉल्स है ये आपको डालना है, तो यहां मैं डाल देता हूं ट्रू, है ना, तो मैं ट्रू डाल देता हूं। तो अब देखना क्या होगा, ठीक है। तो जब मैंने रिवर्स ट्रू डाल दिया मतलब कि रिवर्स में प्रिंट कर दो, तो रिवर्स बाय डिफॉल्ट क्या होता है, फॉल्स होता है, तो आपकी असेंडिंग ऑर्डर में प्रिंट होता है। बट अगर आपने ट्रू डाल दिया तो क्या होगा, देखो, तो आपकी ओरिजिनल लिस्ट 2814637 है, Sorted लिस्ट असेंडिंग ऑर्डर में 1 से शुरू होकर, मतलब छोटे से शुरू होकर 1 2 3 4 5 6 7 8 जा रहे हो, छोटे से बड़ा जा रहे हो। डिसेंडिंग ऑर्डर में क्या होगा, 8 7 6 4 3 2 1 हो जाएगा, बड़े से छोटे आ जाओगे, तो 8 7 6 4 3 2 1 आप बड़े से छोटे पे बढ़ जाओगे। तो इस तरीके से आप डिसेंडिंग ऑर्डर में इसको प्रिंट कर सकते हो। तो येस, कभी भी अगर आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में प्रिंट करना है तो बिल्कुल आप कर सकते हो इस तरीके से रिवर्स लगा के। समझ में आया? तो रिवर्स यूज करिए, आपका सॉर्टिंग बहुत आसान हो जाएगी, मतलब रिवर्स सॉर्टिंग बहुत आसान हो जाएगी। <coughs> अच्छा, इसी में आपको एक चीज और दिखानी है मुझे, ठीक है, विच इज सपोज मैं इस लिस्ट पे आ जाता हूँ, है ना, इस स्ट्रिंग वाली लिस्ट पे आ जाता हूँ, ठीक है। अब बाकी सारे नंबर्स पे तो आप वही सेम रिवर्स ऑर्डर लगा ही सकते हो, है ना। क्या मैं इस स्ट्रिंग पे भी रिवर्स ऑर्डर लगा सकता हूँ, तो वो देख लेते हैं यार।
ठीक है, तो इसको हम देखते हैं, तो इसके लिए हम करेंगे क्या, हम फॉर्मेटिंग ये वाली यूज़ करेंगे, ठीक है। फॉर्मेटिंग हम क्या करेंगे, फॉर्मेटिंग हम ये वाली यूज़ करेंगे और इसमें हमारे जो लिस्ट में एरर आना ना, हम लिस्ट में एरर नहीं लाएंगे, हम इसको पास कर देंगे एल वन। ऊपर सब कमेंटेड है ना, वो देख लेते हैं एक बार, यस सब कमेंटेड है। और यहाँ पे देखते हैं तो देखिए अब स्ट्रिंग में रिवर्स प्रिंट करने की कोशिश करूँ तो देख रहे हैं कि क्या होगा, तो यस भाई परफेक्टली हो जाएगा। ओके, हमने ओरिजिनल लिस्ट भूल गए, हम ओरिजिनल लिस्ट प्रिंट नहीं करी, ओरिजिनल लिस्ट भी प्रिंट कर लेते हैं। तो देखिए ओरिजिनल लिस्ट क्या आपकी B B B A B D A C. अब आपकी आ, क्या कहते हैं असेंडिंग ऑर्डर में लिस्ट क्या देखो, A B A B C A B D A C B B A C B B. Descending order में क्या जस्ट उल्टी, तो ये जो लास्ट एलिमेंट बी बी था पहला बन गया, बी ए सी लास्ट था पहला बन गया B A C, B last था बी पहला बन गया, ए सी लास्ट था ए सी पहला बन गया, A B D A B D A B C A B C, और जो फर्स्ट था वो लास्ट बन गया। मतलब स्ट्रिंग्स में भी आपका क्या है, आपका डिसेंडिंग ऑर्डर अलाउड है, मतलब रिवर्स में आप प्रिंट कर सकते हो। इसकी एक और खासियत है वो और दिखाता हूं यार फटाफट, ठीक है, एक और खासियत दिखाता हूं विच इज कि अगर आप चाहो कि किसी तरीके से आप इस लिस्ट को जो अभी आपकी डिक्शनरी के हिसाब से प्रिंट हो रही है, है ना, आ, इसी को अगर आप चाहो कि आप प्रिंट कर सको किसके हिसाब से, आप प्रिंट कर सको लेंथ के हिसाब से, तो क्या ये कर सकते हो? तो यस भाई ये भी कर सकते हो। कैसे कर सकते हो वो देखो, तो यार आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, पता है क्या करना पड़ेगा, बस सिंपल से एक काम करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको ही कॉपी मारता हूँ और एक्चुअली रिवर्स में प्रिंट नहीं करेंगे अपन, हम, हम एक्चुअली रिवर्स में भी प्रिंट करेंगे, दोनों तरीके से प्रिंट करेंगे, ठीक है। तो ये एक्चुअली क्या हो जाएगा, ये असेंडिंग ऑर्डर हो जाएगा ए एस सी, पर इसमें कुछ एडिशनल क्या है, ये length wise L E N G T H length wise, ये लेंथ लिखते हैं सिर्फ, लेंथ इतना लंबा चौड़ा क्या, फिर लिस्ट ही नहीं आएगी उतने में, L E N G T H, ठीक है। लेंथ, लेंथ असेंडिंग ऑर्डर में Sorted लिस्ट है, लेंथ डिसेंडिंग ऑर्डर में Sorted लिस्ट है, ठीक है। अब इसको करने के लिए मुझे करना क्या पड़ेगा, पहले वाले में तो ट्रू हट जाएगा, रिवर्स ही नहीं है, ठीक है, क्योंकि हमें नॉर्मल असेंडिंग ऑर्डर में करना है। नेक्स्ट में रिवर्स आ जाएगा जिसमें डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है। इसमें आपका एक और क्या होता है, एक और आपके पास आर्ग्यूमेंट होता है जिसको हम कहते हैं की, जिसमें आप पास कर सकते हो कि आपको किस हिसाब से इसको सॉर्ट करना है। जैसे मुझे क्या करना है, मुझे इसको लेंथ के हिसाब से, लेंथ के हिसाब से सॉर्ट करना है, तो मैंने लेंथ पास कर दिया, ठीक है। अब जैसे इसी में मुझे लेंथ के हिसाब से, इसमें भी लेंथ के हिसाब से सॉर्ट करना है, तो मैं इसमें लेंथ पास कर दूंगा, ठीक है। क्या है लेंथ, ये की, ठीक है। तो की एक आर्ग्यूमेंट है जो ये लेता है, जिसको हमने लेंथ पास कर दिया कि लेंथ के हिसाब से सॉर्ट कर दो, मतलब लेंथ के हिसाब से सॉर्ट कर दो। देखो सॉर्टिंग होगी क्या, देखते हैं, बाकी तो कमेंटेड ही है, यही अपना अनकमेंटेड। लेट्स सी, तो देखिए भाई बिल्कुल परफेक्टली सॉर्टिंग हो गया। अब देखना, समझने की कोशिश करना, ये ओरिजिनल लिस्ट थी, ये आपकी डिक्शनरी के हिसाब से सॉर्टिंग हुई, ये आपकी रिवर्स में डिक्शनरी के हिसाब से सॉर्टिंग हुई। अब मुझे लेंथ के हिसाब से सॉर्टिंग करनी है, तो क्या मैं लेंथ के हिसाब से सॉर्ट कर सकता हूँ? यस भाई, मैं बिल्कुल लेंथ के हिसाब से सॉर्ट कर सकता हूँ। अब इसमें देखना क्या है, यहाँ पे पहला एलिमेंट ए बी था, यहाँ पे भी पहला एलिमेंट बी बी है, दो लेंथ का है, पहले लेंथ का एलिमेंट एग्जिस्ट करता है बट बीच में आ रहा है। व्हाट इफ मुझे पहले लाना है, तो यस देखो ले आए हम, बी आ गया। तो पहली जो आपकी लेंथ है, जो सबसे कम लेंथ है, मतलब एक लेंथ है जिसकी, वो आप यहाँ पे आ गई बी, है ना। ऐसे ही बी बी दो लेंथ वाली, ए सी दो लेंथ वाली, ए बी दो लेंथ वाली, ठीक है। इसके बाद फिर तीन लेंथ वाली क्या आ गया, ए बी डी आ गया, ए बी सी आ गया, बी ए सी आ गया। समझ में आया? समझ में आया ये चीज? और एक और बात ही देखिएगा कि क्या ये जो आपकी लेंथ के हिसाब से आपने अरेंज किया है, क्या ये Sorted और मतलब ये क्या उसके बाद सपोज जैसे मैं कह रहा हूं कि दो लेंथ वाले तीन है, तो क्या ये आपका डिक्शनरी के ऑर्डर में है, वो देखिएगा। तो नहीं है भाई, देखो बी बी ए और ए है, मतलब ए पहले नहीं आ रहा, बी पहले आ रहा है, ठीक है, दो में भी। तो क्या है एक्चुअली में, तो क्या ऑर्डर होना चाहिए, क्या रिवर्स हो गया? तो ये रिवर्स भी नहीं हुआ। हुआ क्या है एक्चुअली में, तो ये हुआ ये सिचुएशन है कि आपकी जो यहाँ पे अरेंजमेंट था वही अरेंजमेंट है। देखो अब यहाँ पे बी बी ए सी और ए बी है, तो दो दो लेंथ वाले जितने भी है, तो बी बी है, ए सी है और ए बी है, तो जिस ऑर्डर में ओरिजिनल लिस्ट में था उसी ऑर्डर में यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि बी बी है तो बी बी आ गया, ए सी है तो ए सी आ गया, ए बी है तो ए बी आ गया। उसी तरीके से यार तीन में भी देखो तो तीन में ये है, तीन में देखना तो ए बी डी पहले तो ए बी डी आ गया, ए बी सी पहले तो ए बी सी आ गया, बी ए सी पहले तो बी ए सी आ गया। तो इस तरीके से आपने इसको सॉर्ट कर दिया अकॉर्डिंग टू their length, मतलब आप जिस भी तरीके से आप इसको सॉर्ट करना चाहो उस तरीके से अलग अलग फंक्शंस यूज करके आप इसको सॉर्ट कर सकते हो। आगे और हम ऑपरेशंस पढ़ेंगे, वो आप इसमें ऐड ऑन कर सकते हो और इसको सॉर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो जब अभी हमने लेंथ पढ़ा हो तो मैंने आपको लेंथ बताया कि अगर आपको लेंथ के हिसाब से स्ट्रिंग को सॉर्ट करना है तो इस तरीके से आप कर सकते हो, और ओरिजिनल लिस्ट में जो भी सीक्वेंस है उसी सीक्वेंस में यहाँ पर रिफ्लेक्ट होगा आपका वापस से, ठीक है। साइमल्टेनियसली आप इसको रिवर्स ऑर्डर में भी प्रिंट कर सकते हो, जैसे मैंने आपको दिखाया, ठीक है। तो आप इसको रिवर्स ऑर्डर में भी प्रिंट कर सकते हो, बट रिवर्स ऑर्डर में ये नहीं है कि मतलब स्टार्ट मतलब रिवर्स में प्रिंट होगा, नहीं, लेंथ के हिसाब से आप रिवर्स में प्रिंट करना चाह रहे हो कि आपकी पहले तीन लेंथ वाली, फिर दो लेंथ वाली, फिर एक लेंथ वाली। तो ये नहीं है कि बी ए सी पहले आ गया, देखो बी ए सी पहले नहीं है ना, ए बी सी पहले है, है ना। <coughs> है क्या कि आपके तीन लेंथ वाले पहले प्रिंट हो गए, तीन लेंथ वाले, फिर दो लेंथ वाले, फिर एक लेंथ वाला, पर सीक्वेंस देखो वही है, ठीक है। मतलब जिस सीक्वेंस में आपकी ओरिजिनल लिस्ट में आ रहा है उसी सीक्वेंस में, तो पहले ए बी डी, फिर ए बी सी, फिर बी ए सी, ठीक है। फिर दो लेंथ वाले अगर मैं देखूं तो B B A C A B, B B A C A B और फिर एक लेंथ वाला बी। सो आई होप ये लेंथ के हिसाब से प्रिंटिंग भी आपको समझ में आ गई होगी कि किस तरीके से कर सकते हो। बाकी यही सेम सिचुएशन आपकी लिस्ट के अंदर, मतलब इसके अंदर लिस्ट बना दोगे तो वही एग्जिस्ट करती है, ठीक है। मतलब आई होप ये आपको आर्ग्यूमेंट समझ में आ गया होगा कि ये तीन आर्ग्यूमेंट्स लेता है, एक तो सीक्वेंस, एक रिवर्स, एक की। तो यहां अगर मैं सिंटेक्स लिखूं उसका फाइनल, ठीक है, तो इसका सिंटेक्स क्या है भाई, सिंटेक्स एस वाई एन, ठीक है, तो सिंटेक्स हम लिख रहे हैं एन टी एक्स। देखो ये पता है गड़बड़े होती हैं कई बार ऐसे यूज करने से, एरर मार एंटर मारूंगा तो वो वाला सेलेक्ट कर लेगा और नेक्स्ट लाइन में नहीं आएगा, इधर उधर करूंगा तो वो मुझे और सजेशन देता चला जाएगा, कभी कभार होता है तो टैकल करना पड़ता है। चलो कोई बात नहीं, चलो आज अब नेक्स्ट क्या है। अब क्या है, हमेशा सबसे पहले तो एक नई लिस्ट आपको देखने को मिलती है, तो इस सबको मिलता क्या है, न्यू लिस्ट हमेशा आपको रिजल्ट होती है, ठीक है। किस फंक्शन से, तो आपकी ओरिजिनल लिस्ट, जो भी आपकी ओरिजिनल लिस्ट है कुछ भी हो सकती है, तो मैं इसको मैं लिस्ट एक्चुअली डाल देता हूँ, ठीक है। तो ये लिस्ट डाल दी मैंने, लिस्ट जो भी आपको डालनी है लिस्ट में, है ना, ये लिस्ट किस में पास करने वाला, बल्कि लिस्ट छोड़ो, मैं इसको इवन पहले फंक्शन डालता हूँ, ठीक है। तो Sorted फंक्शन के अंदर, तो Sorted फंक्शन इसके अंदर आपको क्या पास करना है, इसके अंदर आपको पास करना है Sorted, सॉरी लिस्ट, जो भी आपने लिस्ट आपको सॉर्ट करनी, ठीक है, जो भी आपको सॉर्ट करनी है लिस्ट, वो आप लिस्ट पास कर दोगे इसमें। तो बल्कि टू बी Sorted बल्कि लिख देता हूँ, Sorted, टू बी Sorted, इसको भी सॉर्ट करना है। और इसके बाद आपके पास तीन, दो ऑप्शनल आर्ग्यूमेंट है। एक क्या है, एक है आपके पास, एक है आपके पास की इज इक्वल्स टू, है ना, और एक है आपके पास क्या, एक है आपके पास, एक है आपके पास रिवर्स, ठीक है, तो एक है आपके पास रिवर्स। ये आपके पास दो ऑप्शनल आर्ग्यूमेंट है, आप चाहो तो पास करो, नहीं चाहो तो मत पास करो। तो आई होप ये आपको समझ में आएगा कि इस तरीके से आप Sorted फंक्शन को परफॉर्म कर सकते हो, एंड आई होप ये चीज आपको क्लियर हुई होगी, राइट। और ये नहीं चाहिए हमें, तो आई होप ये पार्ट आपको क्लियर हुआ होगा, समझ में आ गया होगा Sorted फंक्शन डिटेल में पूरा। तो जितनी पॉसिबिलिटीज है सारी पॉसिबिलिटीज मैंने आपको बता दी है। जो टपल्स और डिक्शनरी वाली पॉसिबिलिटी है उसकी चिंता मत करिए, वो जब हम आप आएंगे टपल्स एंड डिक्शनरी में तब हम इसको देखेंगे, ठीक है। तो आई होप यहां तक आपका सारा कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। लिस्ट का एक built in function which is sorted से रिलेटेड, बिल्ट इन है तो डेफिनेटली इसको कायदे से हम बाकी चीजों पे भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, तो वो हम आगे देखेंगे, ठीक है। तो आई होप यहाँ पे समझ में आ गया। अच्छा एक चीज और, इसका एक भाई भी है विच इज सॉर्ट, जो बिल्ट इन फंक्शन नहीं है, जो लिस्ट मेथड है, तो वो भी हम देखेंगे आगे आने वाले कुछ वीडियोस में लिस्ट मेथड में, ठीक है। और उसमें हम इसका इवन डिफरेंस भी डिस्कस करेंगे कि क्या डिफरेंस है Sorted में और सॉर्ट में, ठीक है। तो उस चीज के लिए तैयार रहिए। अभी फिलहाल इस प्रैक्टिकल पार्ट को कंप्लीट करते हैं, वीडियो खत्म नहीं हुई है, स्लाइड्स पे चलते हैं और वीडियो करते हैं कंप्लीट, ठीक है। चलिए ओके गाइस, तो आई होप ये जो पूरा भंडार है Sorted फंक्शन का समझ में आ गया होगा। बहुत सारे कंसेप्ट हमने डिस्कस किए, पर एक एक कंसेप्ट मैंने आपको प्रैक्टिकली दिखा दिया है है ना, अच्छी तरीके से समझा दिया है। तो एक बार अगर आपको समझ में नहीं आई तो वीडियो को फिर से देखिए, आपको सब चीज समझ में आ जाएंगी। I know you are intelligent enough कि आप ये समझ सके, राइट। तो एक बार फिर से रिवाइंड करके वीडियो देख लीजिए, बस हो सकता है थोड़ा सा टाइम लगे तो एक बार दोबारा देख लो वीडियो, दिक्कत क्या है यार, ठीक है, दोबारा देख लो और फिर समझ में आ जाएगा। बट तब भी अगर कोई डाउट बच जाए तो कमेंट सेक्शन आप ही के लिए है भाई, लिख दीजिए, सारे डाउट्स आपके क्लियर किए जाएंगे, राइट। चलिए तो यार इस वीडियो में यही तक था जिसमें हमने एक और built in function खत्म कर लिया विच इज Sorted। अब आगे आने वाली वीडियोस में और भी हमारे पास है built in function, तो उसको हम देखेंगे आगे आने वाली वीडियोस में। आई होप यहां तक आपको चीजें क्लियर हो, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि नेक्स्ट इसमें क्या है। तो यार नेक्स्ट है हमारी website which is magnet brains dot com. तो गूगल पे आपको टाइप करना है magnet brains डॉट कॉम, जो पहली वेबसाइट आएगी उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ लैंड करोगे, this is our home page. अब यहाँ पे सारी क्लासेस लिस्टेड है, तो क्लास 11th में हो आप तो क्लास 11th पे क्लिक करोगे तो क्लास 11th के सारे कोर्सेज ओपन हो जाएंगे। Computer Science सर्च करो, Computer Science सर्च करो, वॉच नाउ पे क्लिक करोगे तो Computer Science का कोर्स ओपन हो जाएंगे, सारी वीडियोज ओपन हो जाएंगे चैप्टर वाइज। किसी भी चैप्टर पे क्लिक कर सकते हो आप तो उस चैप्टर की सारी वीडियोज ओपन हो जाएंगी। किसी भी वीडियो पे क्लिक कर सकते हो, वो वीडियो प्ले हो जाएगी। इसमें आपके पास प्ले पॉज, आगे पीछे स्पीड कंट्रोल, वॉल्यूम कंट्रोल, सारे ऑप्शंस हैं विद सम एडिशनल बेनिफिट्स। पहला, यहाँ डिस्ट्रैक्शन नहीं है, एड्स वगैरह नहीं आएंगे, इधर उधर की चीज आपको डिस्टर्ब नहीं करेंगी। दूसरा, सारा स्टडी कंटेंट प्रॉपरली ऑर्गेनाइज्ड है, Magnet Brains का सारा कंटेंट स्टडी मटेरियल ऑर्गेनाइज्ड है प्रॉपरली यहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से। तीसरा भाई फ्री ऑफ कॉस्ट प्लेटफॉर्म है, आपसे कुछ भी चार्ज नहीं किया जाएगा। ऐसा भी नहीं है कि दो तीन वीडियोस देखने के बाद आपको चार्ज करा जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, सब फ्री ऑफ कॉस्ट है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्लेटफॉर्म है। तो इसका बेनिफिट उठाइए, और कोई दिक्कत आए तो कमेंट सेक्शन तो आप ही के लिए है भाई, राइट। और गाइस अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लग रही है, है ना, वीडियोस अच्छी लग रही है, प्लेलिस्ट अच्छी लग रही है, अगर आपको लगता है कि आपको आपके एग्जाम में हेल्प हो रही है हमारी वजह से, अगर आपको लगता है कि आप हर रोज हमसे कुछ नया सीखते हैं, तो हमारे साथ यानी कि Magnet Brains के साथ जुड़े रहिए, बिकॉज हम लाते हैं आपके लिए किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक हर कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट, हर कोर्स में हम आपके साथ हैं। सो वी एक्सपेक्ट आप भी हमारे साथ इसी तरीके से बने रहेंगे, राइट। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye, thank you very much.